हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology. आज का टारगेट है हमारा 12 नंबर का, चैप्टर का नाम Microbes in Human Welfare. ये जो हमारा आखिरी crash course चल रहा है अंतिम युद्ध का NEET 2021 के लिए, और आज हम उसमें चैप्टर कर रहे हैं Microbes in Human Welfare. एक यूनिट है क्लास ट्वेल्थ में, यूनिट नंबर थ्री, जिसका नाम है बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर। इसमें टोटल तीन चैप्टर हैं। सबसे छोटा चैप्टर है Microbes in Human Welfare. इसके बाद हम लोग कल करेंगे ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, और परसों करेंगे strategies for enhancement in food production. तो हमारा परसों ये यूनिट भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो टारगेट 12 नंबर का है, 12 नंबर बहुत होते हैं। NEET 2021 12 सितंबर को हमारा ये एग्जाम होगा, जिसमें हम काफी चैप्टर्स कर चुके हैं। आज 15 अगस्त है और 15 अगस्त को हम जो चैप्टर है ये आज कर रहे होंगे Microbes in Human Welfare, जिसके नंबर हैं 12 टोटल। तो यहां तक का तो हमारा कंप्लीट हो चुका है आज, और कल 16 अगस्त को ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज हम लोग करेंगे। तो आज का जो चैप्टर है हमारा वो है Microbes in Human Welfare. चलो तो स्टार्ट करें। चलो भाई तो स्टार्ट करते हैं। टॉपिक्स हमारे पास समझ में आ गया क्या टॉपिक्स हैं। Microbes in household products, घरों में माइक्रोब्स का क्या इस्तेमाल है, इंडस्ट्रीज में क्या इस्तेमाल है। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक सीवेज ट्रीटमेंट, जिससे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। हम लोग सीवेज ट्रीटमेंट को आज बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, बायोगैस के प्रोडक्शन में कौन से माइक्रोब्स का इस्तेमाल होता है। बायो कंट्रोल एजेंट्स, जैसे हम इस्तेमाल करते हैं गैम्बूशिया मछली को मॉस्किटो के लार्वा को खत्म करने के लिए, ऐसे ही कई तरह के माइक्रोब्स देखेंगे। गम्बूशिया तो मछली थी। और यहां पे सबसे आखिरी टॉपिक है बायो फर्टिलाइजर्स। आज के टाइम पे ऑर्गेनिक फार्मिंग हो रही है, उसमें कैसे बायो फर्टिलाइजर्स में एज ए इस्तेमाल हो रहा है किनका, माइक्रोब्स का। तो ओवरऑल जो रोल है हमारा वो है माइक्रोब्स का, कि ह्यूमन के लिए माइक्रोब्स कैसे काम में आते हैं। तो यहां से टॉपिक स्टार्ट होता है, ठीक है। class में कंसंट्रेशन बनाए रखना, और जितने भी बच्चे class में प्रेजेंट हैं मुझे उम्मीद है तुम आखिरी तक बने रहोगे, क्योंकि 10 मिनट, आधे घंटे, एक घंटे सेशन करने से कुछ नहीं होगा। हर एक पैराग्राफ से क्या क्वेश्चन निकल सकता है हम लोग वो भी देखेंगे। तो इसलिए एनसीईआरटी की हर एक लाइन हम लोग टच करेंगे तो सारी चीजों को अच्छे से पढ़ेंगे, जो इंपॉर्टेंट होगी हाईलाइट करवा दूंगा, ठीक है। आओ दुनिया में बड़े-बड़े प्लांट्स और बड़े-बड़े एनिमल्स मौजूद हैं। उनके अलावा माइक्रोब्स की अगर बात करें तो माइक्रोब्स मेजर कंपोनेंट हैं हमारे इस अर्थ के बायोलॉजिकल सिस्टम के। माइक्रोब्स को हम इग्नोर नहीं कर सकते, इतने मेजर कंपोनेंट्स हमारे बायोलॉजिकल सिस्टम के। हमने आज ही डाइवर्सिटी पढ़ी है, आज ही हमने दोपहर में बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ा है, उसमें हमने पढ़ा है ये चीज। तुम जानते हो जितने भी सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे, बताओ वो कौन से किंगडम में आते हैं? किंगडम का नाम क्या है? तो किंगडम मोनेरा में ज्यादातर माइक्रो ऑर्गेनिज्म आते हैं और कुछ प्रोटिस्टा में आते हैं। माइक्रोस्कोपिक कौन है? तो मोनेरा की जो किंगडम है वो पूरी माइक्रोस्कोपिक है। माइक्रोब्स हमारे अर्थ पे कहां है? मिट्टी में, पानी में, हवा में और हमारे बॉडी में भी है। जानते हो ना, हमारे इंटेस्टाइन में इकोलाई प्रेजेंट होता है, एस्चेरिचिया कोलाई होता है प्रेजेंट, और बहुत सारे एनिमल्स और प्लांट्स के बॉडीज में भी वो प्रेजेंट होते हैं। ये ऐसे जगहों पे भी प्रेजेंट होते हैं ना जहां पे और कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म पॉसिबल नहीं है कि वो एग्जिस्ट वहां पे कर पाए। जैसे मानकर चलो गीजर है जहां का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है, थर्मल वेंट्स कहते हैं उसे, पानी गर्म करने वाली जो चीज होती है वहां पे भी बैक्टीरिया मौजूद हैं। Deep in the soil, soil में भी मौजूद हैं, बर्फ के कुछ मीटर थिकनेस जो होती है उसके अंदर भी मौजूद हैं। एसिडिक एनवायरनमेंट याद करो, थर्मो एसिडोफाइल्स रहा करते हैं ना। माइक्रोब्स की बात करें तो माइक्रोब्स में किसको किसको इंक्लूड किया गया? प्रोटोजोआ को कह सकते हो, कई सारी बीमारियां होती हैं इससे, बैक्टीरिया कह सकते हो, फिर इसके बाद फंजाई और इसके बाद कई सारे ऐसे एनिमल और प्लांट वगैरह आते हैं इसमें, ठीक है। अब देखें जरा सा, जैसे वायरसेस की मैं बात करूं, वायरॉइड्स और प्रायॉन्स की अगर बात करूं तो ये सब प्रोटीनेशियस इंफेक्शियस एजेंट हैं। लेकिन अगर इसमें से पूछा जाए कि प्रोटीनेशियस कौन है तो तुम जानते हो वायरॉइड के पास प्रोटीन की कोटिंग नहीं होती, तो प्रायॉन्स को ही सिर्फ बोला जाएगा। आज सुबह में अगर तुम्हें याद होगी तो मैंने कहा था कि वायरस में प्रोटीन भी होता है, न्यूक्लिक एसिड भी होता है। वायरॉइड में सिर्फ और सिर्फ आरएनए होता है, उसमें प्रोटीन की कोई कोटिंग नहीं होती। और प्रायॉन्स की बात हमने देखी थी, उसमें सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन होता है, उसमें कोई जेनेटिक मटेरियल आरएनए डीएनए नहीं होता है, ठीक है। अब देखो बैक्टीरिया की अगर मैं बात करूं और बहुत सारे फंगस की बात करूं तो क्या इनका कल्चर कर सकते हैं? क्या लेबोरेटरी में इनकी कॉलोनीज बना सकते हैं? तो बिल्कुल इनकी कॉलोनीज बनाई जा सकती हैं। किन की? बैक्टीरिया की और फंगस की। लेकिन बताओ क्या वायरस की कॉलोनीज बनाई जा सकती हैं? नहीं, वायरस की कॉलोनीज बनाई पॉसिबल नहीं है। अगर अकेले बैक्टीरिया है देख नहीं पाओगे, अकेले फंगस है देख नहीं पाओगे, लेकिन अगर उनकी कॉलोनीज बनी है तो तुम नेकेड आई से भी देख सकते हो, क्योंकि कॉलोनीज हैं तो बहुत सारे होंगे। बहुत सारे स्टडी भी कर पाते हैं हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म की। एग्जाम्पल देखें, ये तुम्हारे सामने, ये कैसे शेप का मिला, इसे रॉड शेप कहते हैं। ये कैसे शेप का मिला, इसे स्फेरिकल कहते हैं। देखना यहाँ पे अच्छे से जरा, रॉड शेप तुम्हारे सामने दिखा, स्फेरिकल कोकस जानते हो तुम, ऐसे ही शेप के होते हैं। बगल में ये शेप को देखो, जानते हो ये भी रॉड शेप ही है। ये जो तुम डायग्राम देख रहे हो ये भी रॉड शेप है, लेकिन दोनों में फर्क क्या है ये देखना जरा। माइक्रोस्कोप से ये भी पिक्चर लिया गया, माइक्रोस्कोप से ये भी पिक्चर लिया गया। दोनों पिक्चर में मैग्निफिकेशन के जो यूनिट है वो अलग-अलग है। मैग्निफिकेशन कितने टाइम्स किया गया वो बहुत ज्यादा मैटर करता है। इसमें मैग्निफिकेशन 1500 टाइम्स किया गया, लेकिन इसमें जो मैग्निफिकेशन है वो 50,000 टाइम्स किया गया। कितना ज्यादा मैग्निफिकेशन हुआ है उसके बेसिस पे तुम देख सकते हो इसी एक बैक्टीरिया का शेप तुम्हें कुछ ऐसा लग रहा है, रॉड शेप का, है ना। तो ये चीजें तुम समझ सकते हो। तो याद रखना वो 1500 टाइम्स जूम किया गया है, ये 50,000 टाइम्स जूम किया गया है, तब जाकर तुम फ्लैजला वगैरह सब कुछ देख पा रहे हो कि एक ही बैक्टीरिया में सब कुछ है। नेक्स्ट देखें, ये तुम्हारे सामने वायरस है, और ये पहले वायरस के बारे में देखें। वायरस में आज हमने देखा था इसे हम हेड कहते थे, हम इसे कॉलर कहते थे, याद करो ऊपर वाले को कॉलर कहते हैं, वैसे ये सब शीद होता है और बाकी ये टेल होगा, और नया याद रखेंगे प्लेट होता है, और बाकी छोटी-छोटी जो चीजें होती हैं इन्हें हम पिंस कहते हैं, और इनके पैर को टेल फाइबर्स ना कहकर यहां पर प्रॉन्ग्स कहा गया है। तो यहां से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, है ना, यहां से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। मैग्निफिकेशन का मतलब होता है जूम करना। जैसे मोबाइल से जब फोटो खींच रहे होते हैं तो जूम करते हैं, ऐसे ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में भी चीजों को जूम किया जाता है। ये डायग्राम बैक्टीरियोफेज का है, ये डायग्राम एक वायरस का है। चलो जल्दी से नाम बताओ, ये वायरस कौन है? मैं थोड़ा सा हिंट दूंगा कि ये वायरस रेस्पिरेटरी सिस्टम को नुकसान पहुंचाने का काम करता है। ये वायरस का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, एडिनो वायरस, जो क्या करेगा, रेस्पिरेटरी इंफेक्शन फैलाने का काम करेगा। लेकिन ये कौन सा वायरस है भाई? एडिनो वायरस। एडिनो वायरस क्या पहुंचाएगा? तो रेस्पिरेटरी इंफेक्शन इससे होगा। ये बात याद रखनी है तुम्हें, रेस्पिरेटरी इंफेक्शन यहां से होगा। वायरस का शेप ऐसा हो रहा है। नेक्स्ट देखें, थोड़ी सी बात अलग है, याद करो अभी हमने क्या देखा था, रॉड शेप्ड बैक्टीरिया देखा था। अब यहां पे क्या देख रहे हैं, रॉड शेप्ड वायरस देख रहे हैं। कितना टाइम जूम करना पड़ा, एक लाख से डेढ़ लाख टाइम जूम, जूम करना पड़ा, तब जाकर हमें ये रॉड शेप का ऐसा दिख रहा है। ये कॉम्पैक्ट है पूरी तरीके से। तो याद रखना, पहला बैक्टीरियोफेज है, ये एडिनोवायरस है जो रेस्पिरेटरी इंफेक्शन फैलाएगा, और ये तीसरा वायरस है जिसका नाम है रॉड शेप्ड टीएमवी है ये।
टीएमवी कहने का मतलब टोबैको मोजाइक वायरस कहते हैं इसे। तो याद रखना टीएमवी कौन सा वायरस है? टीएमवी। तो पूछे एग्जामिनर टीएमवी वायरस का शेप कैसा, तो बोलेंगे रॉड शेप होगा। टीएमवी वायरस में क्या मौजूद होगी? जेनेटिक मटेरियल, तो बोलेंगे एसएसआरएनए मौजूद रहेगा। अब यहां पे दो कॉलोनीज बनाई गई हैं। लैबोरेटरी के जो प्लेट होते हैं उन्हें हम पेट्री डिश कहते हैं, ठीक है। ये पहला जो देख रहे हो ये बैक्टीरिया की कॉलोनी है, जो दूसरा देख रहे हो ये फंगल कॉलोनी है। क्या दोनों को नेकेड आई से देख पाएंगे? बिल्कुल, क्योंकि अब कॉलोनीज बन गई हैं, दोनों को देख पाना नेकेड आई से पॉसिबल है। चैप्टर नंबर एट में ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज है। बहुत सारे Microbes के बारे में हमने पढ़ा कि बहुत सारे Microbes जो हैं वो बीमारियां कॉज करते हैं। वो प्लांट में भी बीमारियां फैलाते हैं, एनिमल्स में भी बीमारियां फैलाते हैं। लेकिन तुम्हें मालूम होगा कि जितने भी Microbes होते हैं वो ज्यादातर हार्मफुल नहीं होते हैं। बहुत सारे Microbes हैं जो ह्यूमन के इस्तेमाल में आते हैं और बहुत सारे ह्यूमन वेलफेयर में बहुत ज्यादा बेनिफिट पहुंचा रहे हैं। इतना हो गया हमारा कंप्लीट एनसीईआरटी का दो पेज। क्वेश्चन करें, Which of the following microbes is a proteinaceous infectious agent? अगर सिर्फ एक को चूज करना है तो किसे चूज करोगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन मौजूद है? तो आंसर क्या लगाओगे? आंसर आ चुका होगा, आंसर आ रहा है सबका बी। कमेंट में आंसर भर जाना चाहिए। रॉड शेप्ड बैक्टीरिया भी होता है, रॉड शेप्ड वायरस भी होता है, दोनों याद रखेंगे, ठीक है। चलो भाई आंसर क्या जाएगा? आंसर जाएगा बी। तुम्हारा कौन सा? प्रायॉन्स। चले नेक्स्ट क्वेश्चन करें। The nutritive medium for growing bacteria and many fungi in laboratory is called. Laboratory is called. Laboratory में हमने बैक्टीरिया की कॉलोनीज बनाई, फंगल कॉलोनीज हमने बनाया, हम इसे क्या बोलेंगे? तो हम इसे कल्चर मीडिया बोलेंगे। इंपॉर्टेंट है, हम जो पेट्री डिश में बना रहे हैं वो कल्चर मीडिया ही तो है। प्रोटीनेशियस इंफेक्शियस एजेंट, अगर अब ऑप्शंस ऐसे आए, अगर अब ऑप्शंस ऐसे आए फिर भी हमें डरने की कोई बात नहीं है। अगर प्रोटीनेशियस आएगा तो हमेशा बोलेंगे, क्योंकि देखो मैंने तुमको बात बताई है, वायरस के केस में आए तो वायरस को बोलते हैं न्यूक्लियोप्रोटीन, क्योंकि इसमें न्यूक्लिक एसिड भी प्लस प्रोटीन भी। वायरॉइड्स की बात करें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होगा? फ्री आरएनए होगा, मतलब सिर्फ और सिर्फ क्या है इसमें? न्यूक्लिक एसिड है। लेकिन अगर प्रायॉन्स की बात करें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन होता है मौजूद और कुछ नहीं। याद रखना वायरस के बारे में ये चीजें और ऐसे प्रायॉन्स के बारे में। आंसर क्या जाएगा? सी। नेक्स्ट, किनको हम ग्रो करा सकते हैं, किनकी कॉलोनीज बना सकते हैं, किनको ग्रो करा सकते हैं, किनकी कॉलोनीज बना सकते हैं।
Which of the following microbes can be grown on nutritive media and form colonies? Answer clear होना चाहिए, आंसर आना चाहिए ए। आंसर आना चाहिए ए। बैक्टीरिया और फंजाई की कॉलोनीज बनाई जा सकती हैं, लेकिन ये दोनों की कॉलोनीज बनाना पॉसिबल नहीं है। चलो भाई, पहचाने कौन है बैक्टीरिया की कॉलोनी और कौन है फंगल की, फंगल कॉलोनी। कौन है बैक्टीरियल और कौन है फंगल। आंसर आ चुका होगा, आंसर ए। ये जो सबसे पहला वाला है जो स्फेरिकल कोकस जैसा दिख रहा है, और ये हमारा फंगल कॉलोनी है। तो ये हो गया बैक्टीरियल और ये हो गया फंगल। तो आराम से हमारा आंसर आ चुका है, आंसर हमारा ए जाएगा। मैच दी फॉलोइंग में ये तीनों के पूछे हैं कि ये तीनों का नाम क्या है वो बताएं। एडिनोवायरस तो वो है जो रेस्पिरेटरी इंफेक्शन काउज करता है, टीएमवी रॉड शेप का। जल्दी से बताओ क्या लग रहा है, आंसर आ जाना चाहिए। आंसर तुम्हारा जाएगा सी। क्या आ रहा है सबका आंसर सी? कमेंट में बताओ क्या सी आ रहा है? बिल्कुल सी जाना चाहिए। देखो ये बैक्टीरियोफेज है, ये एडिनोवायरस है और ये टीएमवी है। मैग्निफिकेशन कितना टाइम्स किया गया टीएमवी का? अप टू डेढ़ लाख टाइम्स तक किया गया है। यहां तक हमारा एनसीईआरटी का दो पेज कंप्लीट हुआ लाइन बाय लाइन, और जितने क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं यहां से। देखो भाई लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए, टारगेट करते हैं दो हज़ार लाइक्स की, ठीक है। तो लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए, जितने भी बच्चे कम से कम देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक जल्दी से कर दो, अपनी अटेंडेंस बनाओ कि मैं class में प्रेजेंट हूं। अब बात करते हैं एक एक कर कर वैसे माइक्रोब्स जो हमारे घरों में होते हैं। We use microbes और products derived from them every day. तो मुझे तुम बताओ कि ऐसे कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिनका हम इस्तेमाल रोज करते हैं, जिनका इस्तेमाल हम रोज करते हैं। ऐसे कौन से प्रोडक्ट्स हैं जो बैक्टीरिया वगैरह के बनाए हुए हैं, फंगस से बनाए हुए हैं। क्या हम फंगस का मशरूम यूज करते हैं? दूध से बना दही लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया ही तो बनाने का काम करता है। बात समझ में आ गई होगी। देखें जरा सा यहां कॉमन एग्जाम्पल, दूध से दही बनाना। दूध से क्या बनाया हमने? दही बनाया। कौन सी बैक्टीरिया ने बनाया? लैक्टोबैसिलस ने बनाया। और इस पूरे ग्रुप का जो बैक्टीरिया होता है हम इसे लैब कहते हैं, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, या इसे लैक्टोबैसिलस भी कह दे। मिल्क में ग्रो होती है और मिल्क को किसमें बदलती है? कर्ड में बदलती है। मिल्क से कर्ड बनाने का हल्का सा मैकेनिज्म एनसीईआरटी ने दिया है कि कैसे ये चीज बनती है। देखें, जब इनका ग्रोथ हो रहा होता है किनका, लैक्टोबैसिलस का, तो जो लैक्टोबैसिलस है ना, कहने का मतलब जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया है, बताओ ये क्या प्रोड्यूस करना स्टार्ट करेगा? नाम ही है लैक्टिक एसिड, तो क्या प्रोड्यूस करेगा? एसिड प्रोड्यूस करेगा। अब क्या होता है, मिल्क में जो प्रोटीन प्रेजेंट हैं उनको कोगुलेट करने का काम करता है इनका एसिड। जो एसिड बैक्टीरिया से निकला है वो किसको जमाने की कोशिश करता है? वो जमाता है दूध में प्रोटीन को। उनको क्या करेगा? पार्शियली डाइजेस्ट भी करता है और उनको जमाने का काम करेगा। ठीक है, अब क्या होता है कि जैसे मानकर चलो कि दही हमने बना ली, तो दही का जमन हम इस्तेमाल करते हैं ना, जैसे हमें दूध जमाने के, हमें दही जमाने के लिए हम जोरन का इस्तेमाल करते हैं या हम उन्हें जमन कहते हैं, इंग्लिश में ही उसे हम इनोक्यूलम कहते हैं। एक कटोरे में हमेशा हमारे घर में दही मौजूद होती है, जिसमें से हम इस्तेमाल करते हैं क्या बनाने के लिए, फिर से दही जमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो उसमें मिलियंस ऑफ बैक्टीरिया मौजूद होते हैं, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया एक चम्मच में। फिर उसको दूध को गर्म किया जाता है और दूध को गर्म करने के बाद हम आराम से उसको एक ऐसे जगह पे रख देते हैं, गर्म जगह पे, और उसके बाद दूध से फिर दही का फॉर्मेशन हो जाता है। दूध और दही दोनों में न्यूट्रिशनल क्वालिटी की काफी ज्यादा डिफरेंस आती है। दही की न्यूट्रिशनल क्वालिटी बहुत ही बेहतर होती है क्योंकि दही में विटामिन बी ट्वेल्व का अमाउंट काफी ज्यादा बढ़ जाता है। तो ये तुमसे एग्जाम में पूछी जाती है, दही में कौन सी विटामिन होती है, तो बोलेंगे दही में विटामिन बी ट्वेल्व होता है। और कौन सी एसिड रिलीज की गई दही जमाने के लिए, तो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया रिलीज किया गया। लैक्टिक एसिड रिलीज की गई ताकि प्रोटीन वहां पे जम जाए, और बाकी चाहे इनोक्यूलम कह दें चाहे स्टार्टर कह दें जमन को, सिंपल सी बात यहां पे है, जावन जमन जो भी कहते हैं। अब बात करते हैं हमारे पेट में, हमारे स्टमक की बात करते हैं, तो हमारे स्टमक में भी लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। कई सारे Microbes इसी के कारण, क्योंकि एसिडिक नेचर है ना, इसी के कारण हमारे स्टमक में वो ग्रो नहीं कर पाते, तो हमारे स्टमक में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चेकिंग का मतलब, कहने का मतलब वो कंट्रोल कर लेंगे डिजीज कॉजिंग Microbes को। ठीक है, चलें आगे। नेक्स्ट बात की गई है डो के बारे में। ये क्या है, जैसे डोसा और इडली बनाने के लिए जो गुथा हुआ आटा होता है या जिस चीज का भी इस्तेमाल करते हैं, मैदा का इस्तेमाल करते हैं या जिस चीज का भी हम इस्तेमाल करते हैं, चावल वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, वैसे डोसा और इडली को बनाने के लिए जिस भी चावल का हम इस्तेमाल करते हैं उसका एक पेस्ट तैयार करते हैं, फिर उसको रात में हम छोड़ देते हैं ताकि उसमें वो फर्मेंट हो जाए। उसको क्या बोलते हैं, डो कहते हैं। जिस चावल को हमने पीसा और उसके बाद हमने उसको रखा।
अब उसमें क्या होता है, अगले दिन जो हमने डो तैयार किया था उसमें CO2 की गैस इवॉल्व होता रहता है। अब जब CO2 gas उसमें निकल रहा होगा तो कहीं ना कहीं वो पफ्ड अप अपीयरेंस आ जाता है, वो थोड़ा सा सूजा सूजा सा दिखाई देता है। अब यहां पे पूछा गया है can you tell which metabolic pathway is taking place resulting in the formation of CO2। अब वहां पे CO2 निकल रहा है तो क्या कहीं ना कहीं वहां पे एनारोबिक रेस्पिरेशन जैसी चीजें चल रही होती हैं, क्योंकि हम उसको ढक देते हैं। ठीक है, अब बात आती है उसमें जो भी बैक्टीरिया आए वो कहां से आए फर्मेंटेशन के लिए, तो हमारे एनवायरनमेंट से वो आते हैं और पनप जाते हैं वहां पे, तो काम ऐसा होता है। अब हम ब्रेड बना रहे होते हैं तो उसमें भी डो का इस्तेमाल करते हैं, बेकर्स ईस्ट का इस्तेमाल करते हैं जिन्हें सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी कहा जाता है। आज सुबह में ही हमने पढ़ा था कि ब्रेड और बियर बनाए जाते हैं सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी से, नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। और भी बहुत सारे ट्रेडिशनल ड्रिंक्स तैयार किए जाते हैं और भी बहुत सारे चीजों का तैयार हम लोग करते हैं, है ना। जैसे एक टॉडी होती है जिसका जो कि ट्रेडिशनल ड्रिंक होती है, जिसे वैसे आम भाषा में ताड़ी कह दिया जाता है, काफी सदर्न इंडिया में वो देखने को हमें मिलती है, जिसमें जो पाम ट्री होते हैं, कहते हैं जो पाम ट्री होते हैं उसी में से लिक्विड निकल कर आती है और उसी से टॉडी का फॉर्मेशन हो जाता है। तो टॉडी बनाने में भी इस्तेमाल की गई, वहां को भी फर्मेंट किया जाता है उसे। माइक्रोब्स का और भी ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम मछली बनाने के पहले फिश को फर्मेंट करते हैं उसमें भी माइक्रोब्स का ही इस्तेमाल हो रहा है। सोयाबीन को अगर हमें फर्मेंट करना है, बैम्बू शूट्स जो खाया जाता है काफी डिलीशियस होती है, तो ये सब फूड्स जितने भी हैं सब में किनका इस्तेमाल किया है हमने, माइक्रोब्स का इस्तेमाल किया। क्यों किया? इसको फर्मेंट करने के लिए किया। ये जितनी भी चीजें थी सारी क्या हाउस होल्ड आइटम्स हैं सारी की सारी, ठीक है। टॉडी का मतलब ताड़ी होता है। चीज, पनीर की बात चल रही है। पनीर एक बहुत ही पुराना आइटम है जो माइक्रोब्स के थ्रू तैयार की जाती है। चीज की बहुत सारी वैरायटी आती है, चीज की टेक्सचर अलग है। दुनिया में जितने भी टाइप के चीज हैं, चीज की एक वैरायटी नहीं है, हजारों वैरायटी हैं। सबकी टेक्सचर अलग अलग, सबकी फ्लेवर अलग अलग, सबका टेस्ट अलग अलग, तो ये चीज याद रखेंगे। अब बात आती है कि कोई भी चीज खास क्यों बन जाती है, कोई पनीर जो होती है उसके स्पेसिफिक नेचर कहां से आएगी। अब जो माइक्रोब्स का उसमें इस्तेमाल हो रहा है उसकी वजह से उसकी टेस्ट आती है, फ्लेवर आती है, टेक्सचर आती है। अब जैसे एग्जांपल की बात करें स्विस चीज, इसमें जो बड़े-बड़े होल होते हैं ये कहां से आते हैं, ताकि उसमें एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है प्रोपियोनियोबैक्टीरियम सेरमानी, वहां से वो CO2 release कर रहा है।
CO2 release कर रहा है तो उसके कारण वहाँ पे होल आ गए। कभी भी तुमसे आए कि होल किसके कारण हुआ है तो बोलेंगे CO2 जो इवॉल्व हो रहा है, जो बैक्टीरिया या यीस्ट के थ्रू वहाँ पे आ रहा है। स्विस चीज के फॉर्मेशन में कौन से बैक्टीरिया ने मदद की? बोलेंगे प्रोपियोनियोबैक्टीरियम सैरमानी। अगला रॉकीफोर्ट चीज होता है, इसको पकाने के लिए फंगस का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि फंगस एक पर्टिकुलर फ्लेवर देता है। तो अगर तुमसे पूछा जाए कि रॉकीफोर्ट चीज बैक्टीरिया से किया गया, बनाया गया या फंजाई से, तो बोलेंगे कि ये फंजाई से बनाया गया। स्विस चीज बैक्टीरिया से, नाम, नाम याद रखेंगे। जैसे इसका नाम आता है पेनिसिलियम रॉकीफोर्टी, जिससे रॉकीफोर्ट चीज तैयार किया जाता है, एग्जाम में नहीं पूछा जाता। और स्विस चीज तैयार करने के लिए प्रोपियोनीबैक्टीरियम सेरमानी का इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन करो तो थोड़ा और अच्छे से चीजें याद रहेंगी। फर्मेंटेड का मतलब बोलते हैं ना, जैसे मानकर चलो चिकन बनाना है तो चिकन को फर्मेंट कर देते हैं, चिकन को फर्मेंट करते हैं ना बनाने के लिए, ऐसे ही मछली को भी करते हैं, मटन को भी करते हैं, बस वही चीज हुई फर्मेंट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करें। The inoculum is added to the fresh milk in order to convert milk into curd. The term inoculum here refers to. Inoculum यहां पे क्या है? इनोक्यूलम जिसे जामुन कह रहे हैं, जिसे जोरन कह रहे हैं, कहीं ना कहीं ये क्या है? आंसर आ रहा है सबका सी, बिल्कुल। एक ऐसा स्टार्टर, एक ऐसा पार्ट दही का जिसमें एक चम्मच में ही millions of lactic acid bacteria मौजूद होते हैं। दो स्टेटमेंट हैं, दोनों को पढ़ें और बताएँ करेक्ट ऑप्शन कौन सी है। करेक्ट ऑप्शन कौन सी है? आंसर आ चुका क्या? आंसर ए आना चाहिए। यहाँ पे दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। दूध से दही बना रहे हैं, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया ने उसमें विटामिन बी ट्वेल्व की क्वांटिटी बढ़ा दी, ह्यूमन स्टमक में भी काफी सारी बीमारियाँ इसके कारण ही नहीं होती, तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएँ। Which of the following food items is produced by the fermenting activity of microbes? Microbes से हमने क्या-क्या बनाया? इडली, डोसा, टॉडी, चीज। तो हमने माइक्रोब्स से सब कुछ बनाया। आंसर सबका आ रहा है डी। माइक्रोब से इडली, डोसे, चीज बहुत कुछ बना रहे हैं। जो डो तैयार किया गया है which is use for making idli and dosa is fermented by. Idli और डोसा को फर्मेंट किसने किया है?
वो एक टाइप का फंगस है जिसने किया है। नाम क्या बोलेंगे? इडली और डोसा बनाने के लिए जो फर्मेंटेशन किया गया है वो किसने किया? ईस्ट ने किया है। किसने किया है? ईस्ट ने किया है। ये चीज याद रखेंगे यहां पे। अभी हमने जस्ट ये चीज देखी थी, देखें। अच्छा ये गलती हो गया हमारा, बैक्टीरिया से ये चीज बनती है और जो ब्रेड वगैरह बनाए जाते हैं, हाँ, तो ये चीज फंगस से नहीं बनाई जाती। इडली और डोसे को जो करते हैं वो बैक्टीरिया करते हैं। यहीं पे कंफ्यूजन होती है, तो इसको ध्यान रखेंगे। यहां पर किससे बनाया गया? बैक्टीरिया से। एनसीईआरटी की लाइन पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि हाँ बैक्टीरिया से ही तैयार किए जाते हैं इडली और डोसा। ये जो ईस्ट है इससे तैयार क्या होगा? ये ईस्ट से तैयार होगा आगे ब्रेड अगर तैयार करना है, ये सब तैयार चीजें, ब्रेड है, बियर है, ये सब चीजें इससे तैयार की जाएंगी। जो बड़े-बड़े होल्स आ रहे हैं स्विस चीज में are due to production of large amount of CO2 by a. Swiss cheese बनाने के लिए हमने इस्तेमाल किया था प्रोपियोनिबैक्टीरियम शर्मानी का इस्तेमाल किया था। आंसर ए आ रहा है, बैक्टीरिया आना चाहिए। Next, curd, cheese, butter are produced with the use of. दही, पनीर और बटर का बनाने के लिए हमने किन का यूज किया? आंसर ए, हमने किन का यूज किया? ईस्ट का इस्तेमाल किया क्या? क्या हमने ईस्ट का इस्तेमाल किया? ऑप्शंस गलत दे रखे हैं शायद, किसी दूसरे का ऑप्शन आ गया है इसमें। यहां पे सब कुछ बनाने के लिए हमने चीजों का जो इस्तेमाल किया वो बैक्टीरिया ही था। वो क्या था? बैक्टीरिया। ऑप्शन थोड़े गलत दे रखे हैं। इसमें किस चीज का हमने इस्तेमाल किया है? हमने बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया है बनाने के लिए। जैसे कर्ड बनाने के लिए लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया का इस्तेमाल, चीज बनाने के लिए प्रोपियोनिबैक्टीरियम शर्मानी का इस्तेमाल, और बटर तो जनरल है, है ना। चलो यहां पे बैक्टीरिया होगा। Next, lactobacillus mediated change of milk to curd occurs due to. अब लैक्टोबैसिलस ने क्या चेंज किया दही जमाने के लिए? दही जमाने के लिए क्या चेंज किया गया बताएं? दही जमाने के लिए क्या चीजों को चेंज किया गया? आंसर आ रहा है बी, आंसर बी आ रहा है। क्या किया गया? कोगुलेशन किया गया और पार्शियल डाइजेशन किया गया मिल्क प्रोटीन का, मिल्क फैट का नहीं, मिल्क फैट का नहीं, ठीक है। कंप्लीट डाइजेशन नहीं किया गया, पार्शियल डाइजेशन किया गया। तो ऑप्शंस क्या-क्या एग्जामिनर दे सकता है वो समझ चुके होगे तुम। ऑप्शन क्या-क्या दिया जा सकता है। नेक्स्ट, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया जो है मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट कर दिया और इसकी क्वालिटी इंप्रूव हो गई, न्यूट्रिशनल क्वालिटी। कौन सी विटामिन का इंक्रीज हुआ है? तुम तो एग्जैक्ट विटामिन का नाम भी बता सकते हो। आंसर आ रहा है सबका बी। क्लियर कट कहें तो विटामिन बी ट्वेल्व की अमाउंट यहां पे बढ़ गई।
ठीक है भाई, यहां तक सारी चीजें हमारी क्लियर हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है, Microbes का इस्तेमाल इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए कैसे हो रहा है, अब वो देखने वाले हैं हम लोग। तो सिंपल सी चीज है, Microbes का इस्तेमाल कैसे हो रहा है, आओ चलो देखते हैं वो इंडस्ट्रीज में। अब इंडस्ट्रीज में ह्यूमन बींग्स के लिए बहुत ही वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स तैयार किए जा रहे हैं Microbes के थ्रू। जैसे क्या, बेवरेजेस, जितने भी टाइप के वाइन हैं, बियर हैं, अल्कोहल की जितनी भी वैरायटी हैं, वो बेवरेजेस हम तैयार करते हैं इंडस्ट्री में with the help of Microbes. हम एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करते हैं with the help of Microbes. Large scale पे हम प्रोडक्शन कराते हैं Microbes का, बहुत बड़े-बड़े वेसल्स में बहुत बड़े-बड़े बर्तन होते हैं, वो बर्तन बड़े-बड़े जो हैं उनको क्या कहा जाता है, फर्मेंटर्स। जो बड़े-बड़े वेसल्स हैं जिनका इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल किया जाता है Microbes को ग्रो कराने के लिए, हम उन्हें फर्मेंटर्स का नाम कहते हैं। ये होते हैं फर्मेंटर्स। ये बड़े-बड़े वो फर्मेंटर्स हैं जिनमें हमने ग्रो करवाया है, किन्हें हमने ग्रो करवाया है, बैक्टीरिया को। याद रखेंगे, Microbes को ग्रो कराते हैं बड़े फर्मेंटर्स में। टॉपिक का नाम फर्मेंटेड बेवरेजेस। हम जानते हैं ईस्ट का इस्तेमाल किया जाता है बियर को बनाने के लिए, तो Microbes में ईस्ट का इस्तेमाल किया जाता है मेनली। ईस्ट की बात करें तो सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी बहुत वर्षों से इस्तेमाल किया जा रहा है, बहुत सालों से, वो वक्त हमें याद भी नहीं है जब से ईस्ट का इस्तेमाल किया जा रहा है इन बेवरेजेस को तैयार करने में, जैसे वाइन, बियर, विस्की, ब्रांडी और रम, इनको बनाने के लिए ईस्ट का इस्तेमाल हम करते हैं। हम उसी ईस्ट का इस्तेमाल करते हैं सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी का, जिससे हमने ब्रेड बनाया था। तो ब्रेड बनाने वाले को बेकर्स ईस्ट कहते हैं, और इस ईस्ट को क्या बोलेंगे जिससे wine, beer, whisky, brandy, rum बनाई जा रही है, इसको ब्रूअर्स ईस्ट कहते हैं। आज सुबह में ये टर्म हमने कहा था, ठीक है, तो ये चीज याद रखेंगे। यहां पे आगे चलते हैं। Brewers yeast is used for. अब ब्रूअर्स ईस्ट जो होती है उसका इस्तेमाल क्यों होता है वो थोड़ा सा समझें कि ब्रूअर्स ईस्ट का इस्तेमाल यहां पे क्या है, समझे जरा सा। अब यहां पे जैसे कहां कहां से चीजें बनाई जा सकती हैं, वैसे अनाज जो लगभग सड़ चुके हैं, सड़ाया जाता है अनाज को, और फ्रूट जूसेस की बात करें तो ये इस पे एक्शन किसका होता है, ईस्ट का, और वहां से क्या बनाई जाती है, इथेनॉल बनाई जाती है। क्वेश्चन पूछा गया, do you recollect the metabolic reactions which result in the production of ethanol by yeast? ये सारी चीजें हम रेस्पिरेशन इन प्लांट्स में पढ़ेंगे जहां एनारोबिक रिएक्शन होता है और उससे बनाई जाती है अल्कोहल।
Depending upon the type of raw material. अब देखो रॉ मटेरियल अलग-अलग लिए जाते हैं, कभी ग्रेप्स का इस्तेमाल होता है तो कभी दूसरे फ्रूट्स का इस्तेमाल होता है, तभी तैयार होती हैं ये सब वाइन, बियर, विस्की, ब्रांडी और रम। तो depending on the type of the raw material use for the fermentation and type of processing. अब यहां पे दो चीजें हैं, चाहे तो डिस्टिलेशन करो चाहे तो डिस्टिलेशन मत करो। डिस्टिलेशन में और भी चीजें प्यूरिफाई की जाती हैं, एग्जाम्पल्स जो हमें याद रखना है वो समझें। बहुत सारे अल्कोहलिक ड्रिंक्स हैं, जैसे वाइन और बियर की बात करें, इनका डिस्टिलेशन नहीं होता। तो अगर डिस्टिलेशन हो गया ना तो समझना कि अल्कोहल का जो अमाउंट है वो और बढ़ जाएगा। तो वाइन और बियर में अल्कोहल की अमाउंट उतनी ज्यादा नहीं होती जितनी ज्यादा अमाउंट हमें विस्की, ब्रांडी, रम में देखने को मिलता है, क्योंकि ये डिस्टिल्ड हैं। तो दो तरह के हमें देखने को मिले अल्कोहल, एक डिस्टिल्ड और एक विदाउट डिस्टिल्ड। तो याद रखना वाइन और बियर विदाउट डिस्टिल्ड हैं और विस्की, ब्रांडी, रम ये डिस्टिल्ड हैं। यहां से क्वेश्चन आता है डिस्टिलेशन प्रोसेस में कौन गए? विस्की, ब्रांडी, रम। इसलिए कहते हैं ना ये हाई क्वालिटी वाले हैं, बस यही चीज है। क्वेश्चन करें, Which of the following organisms is used in the production of beverages? Beverages को तैयार करने के लिए, जितने भी अल्कोहलिक बेवरेजेस हैं उनको तैयार करने के लिए हमने इस्तेमाल किया, आंसर आ रहा है सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी का। Next, wine and beer are produced directly by fermentation, whereas brandy, whiskey, rum require both fermentation and distillation. This is because, this is because, answer आ चुका है, आंसर ए जाएगा। Fermentation is inhibited at an alcohol level of 10 to 18%. इसके बाद फर्मेंटेशन नहीं किया जा सकता है, तो इसके बाद डिस्टिलेशन प्रोसेस गुजारा जाता है ताकि उसमें अल्कोहल क्वांटिटी ज्यादा से ज्यादा हो। तो याद रखना फर्मेंटेशन तभी रुक जाएगा जब अल्कोहल की क्वांटिटी 10 से 18% हो जाती है। तो ये कॉन्सेप्चुअल पॉइंट है, इसे याद रखेंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्चुअल पॉइंट है। यही चीज हम रेस्पिरेशन इन प्लांट्स में भी पढ़ते हैं, वहां पे जो 13% का डेटा अगर किसी बच्चे को याद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन बड़े-बड़े वेसल्स को क्या कहा जाएगा जो इस्तेमाल होती हैं इंडस्ट्रीज में माइक्रोब्स को बड़े-बड़े लार्ज स्केल पे ग्रो कराने के लिए? तो हम इन्हें क्या बोलेंगे? क्या सबका आंसर आ रहा है बी? उन बड़े-बड़े वेसल्स को हम फर्मेंटर्स के नाम से जानते हैं। आना चाहिए answer B, fermenters. Type of alcoholic drink कैसा होगा ये किन बातों पे डिपेंड करता है?
ये किन बातों पे डिपेंड करता है? एनसीईआरटी ने अभी लाइन लिखी थी कि अल्कोहलिक ड्रिंक का जो टाइप है वो कई बातों पे डिपेंड करता है। आंसर क्या सबका डी आ रहा है? आंसर आना चाहिए पहला और दूसरा। रॉ मटेरियल कौन सा इस्तेमाल किया गया और प्रोसेसिंग कौन सी हुई, क्या डिस्टिलेशन हुआ? अगर डिस्टिलेशन हुआ तो विस्की, ब्रांडी, रम, अगर डिस्टिलेशन नहीं हुआ तो वाइन और बियर। सिंपल सी चीज यहां पे याद रखेंगे, one and two only. Weather पे डिपेंड नहीं करता, फर्मेंटर्स पे डिपेंड नहीं करता। और तुम जानते हो जितनी भी शराब और पुरानी हो जाती है वो और भी कॉस्टली बिकती है, क्योंकि और भी फर्मेंटेशन उसमें हो सकता है। ये एक फर्मेंटेशन प्लांट है जहां पे शराब बनाई जा रही है। अगली चीज, हमने पहला देखा था कि इंडस्ट्रीज में दो चीजें बनाई जाती हैं। पहला हमने देखा था बेवरेजेस, वो बेवरेजेस तो हमने देख लिए। अब हम देख रहे हैं एंटीबायोटिक्स। अगर बात करें ट्वेंटीथ सेंचुरी की सबसे मोस्ट सिग्निफिकेंट डिस्कवरी जो रही है वो है एंटीबायोटिक्स। ह्यूमन सोसाइटी में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है। तुमने भी अपने लाइफ में कभी ना कभी एंटीबायोटिक खाया ही होगा। बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन के कैटेगरी में ये आती है एंटीबायोटिक्स। बात आती है एंटी का मतलब क्या होता है। एंटी एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है अगेंस्ट, और बायो का मतलब होता है लाइफ। पूरे मिलकर बनते क्या है? Against life. क्या हमारे जीवन के खिलाफ है ये? नहीं। अगर हम एंटीबायोटिक ले रहे हैं तो किसी दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जो हमारे बॉडी में पनप रहा है उसे मारने का काम करेगा, उसके लाइफ के अगेंस्ट ये होगा। Context of disease causing organism साफ लिख दिया एनसीईआरटी ने। अगर हमारे लिए बात करें तो हमारे लिए तो ये प्रो लाइफ है, हमारे लिए अगेंस्ट नहीं है। अगेंस्ट तो उनके लिए है जो बैक्टीरिया हमारे बॉडी के अंदर पनप रहे हैं, हमारे लिए प्रो लाइफ। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया ह्यूमन के लिए टर्म क्या यूज किया जाएगा? Pro life. अगर बात की जाए बैक्टीरिया के लिए क्या यूज किया जाएगा? अगेंस्ट लाइफ इस्तेमाल किया जाएगा। एंटीबायोटिक्स ऐसे केमिकल सब्सटेंस होते हैं जिसको तैयार किया है Microbes ने, और मारने का भी काम Microbes को ही करते हैं। तैयार किया है कुछ अच्छे Microbes ने, जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिस ने तैयार किया स्ट्रेप्टोमाइसिन, तो तैयार किया भी Microbes ने और मारते या रिड्यूस भी करते हैं ग्रोथ किसकी? Microbes की। तो ओवरऑल यही होते हैं एंटीबायोटिक्स होते हैं। अब बात करें सबसे कॉमन एग्जांपल जो है वो है पेनिसिलिन का। जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला है वो है पेनिसिलिन। जानते हो ये जो पेनिसिलिन की डिस्कवरी पहली बार हो रही थी ये चांस डिस्कवरी थी। चांस डिस्कवरी को सेरेंडिपिटी कहा जाता है।
अगर कोई भी डिस्कवरी बाई चांस होती है तो वो कहा जाता है सेरेंडिपिटी। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो थे ये काम कर रहे थे स्टैफिलोकोकस बैक्टीरिया पे। नाम क्या था बैक्टीरिया का? स्टैफिलोकोकस बैक्टीरिया नाम था। बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे। शाम का वक्त था, शाम के वक्त लैबोरेटरी के अंदर में इनकी वाइफ अंदर में एंटर करती हैं। वाइफ ने कहा सुनिए जी, हमें पार्टी में जाना है। तो अंदर से निकलते हैं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, बोलते हैं मैं तो अभी काम में लगा हूं। तो पत्नी गुस्सा करने लगती, बोलती जाना जरूरी है। तो ऐसे ही जो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे उसको बिना कुछ किए हुए डायरेक्ट वो निकल जाते हैं अपने वाइफ के साथ पार्टी में। अब पार्टी से जब लौटते हैं तो पार्टी से लौटने में एक दो दिन का टाइम लग जाता है, क्योंकि वहीं रह जाते हैं, क्योंकि काफी लंबे समय से कहीं गए नहीं थे। जब वो अपने घर लौटते हैं तो देखते हैं जो स्टैफिलोकोकस बैक्टीरिया था वो तो अब ग्रो नहीं कर रहा, और जिस प्लेट में वो ग्रो करवा रहे थे वो प्लेट में पूरी तरीके से फंगस लग गया है। वो प्लेट में फंगस लग गया है पूरी तरीके से। He found out that it was due to a chemical produced by the mould, और उन्होंने क्या नाम रखा उसका? पेनिसिलिन। अब बात को सुने, वहां पे किसी तरह से एक फंगस का ग्रोथ हो गया था, जिस फंगस का नाम क्या था? पेनिसिलियम नोटैटम। काम किस पे कर रहे थे? स्टैफिलोकोकस बैक्टीरिया पे। दो तीन दिन लौटने के बाद वहां पे कौन सा फंगस ग्रोथ कर गया था? पेनिसिलियम नोटैटम। वहां से जो केमिकल निकल रही थी उस केमिकल का नाम इन्होंने क्या रखा? पेनिसिलिन। देखा पेनिसिलिन का इस्तेमाल कर कर कई सारे बैक्टीरिया मर जा रहे हैं। आगे सुनो, अब इस पेनिसिलिन में इतनी पोटेंशियल नहीं थी कि ये पूरी तरीके से इफेक्टिव हो। साइंटिस्ट कुछ और मिलते हैं ताकि इसकी फुल पोटेंशियल तैयार की जाए, एक इफेक्टिव एंटीबायोटिक के तौर पे पेनिसिलिन को जाना जाए। दो साइंटिस्ट थे, एक का नाम था चेन, एक का नाम था फ्लोरी। चेन और फ्लोरी मिलकर इस एंटीबायोटिक को और भी ज्यादा इफेक्टिव बनाते हैं। पूछा जाएगा पहली बार नाम जो आया पेनिसिलिन का, वो पेनिसिलिन किसने बनाया? तो बोलेंगे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। क्या वो फुल्ली इफेक्टिव था? जवाब है नहीं। फुल्ली इफेक्टिव किसने बनाया? चेन और फ्लोरी ने बनाया। तो एंटीबायोटिक तो पूरी तरीके से इफेक्टिव हो गया। अब उसी समय चल रही थी world war two. World war two में एंटीबायोटिक्स का बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ। जितने भी सैनिक घायल हो रहे थे, जितने भी सैनिक घायल हो रहे थे उन्हें एंटीबायोटिक्स खिलाया जा रहा था। अब पता चला कि चेन और फ्लोरी ने तो इसका इफेक्टिवनेस बढ़ाया, फ्लेमिंग ने तैयार किया पेनिसिलिन को। तीनों को मिलाकर नोबेल प्राइज दिया जाता है 1945 में इस गजब की डिस्कवरी के लिए जो ट्वेंटी सेंचुरी में डिस्कवरी की गई। याद रहेगा, काम कर रहे थे स्टैफिलोकोकस बैक्टीरिया पे। तो अब कहोगे भाई नोबेल प्राइज तो उनकी वाइफ को मिलना चाहिए, अगर वो पार्टी में नहीं लेकर जाती तो ऐसी डिस्कवरी कैसे हो पाती है ना। तो ये तीन को ही मिला है।
नेक्स्ट, पेनिसिलिन बन चुका पहला एंटीबायोटिक, उसके बाद बहुत सारे एंटीबायोटिक्स तैयार किए गए अलग-अलग Microbes से। बहुत सारे अलग-अलग एंटीबायोटिक्स हैं जो बहुत सारे Microbes से तैयार किए जाते हैं। एमोक्सिसिलिन है, पेनिसिलिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, ऐसे कई सारे एंटीबायोटिक्स हैं, तो मेडिकल कॉलेज में जाकर पढ़ोगे। अगर बात एंटीबायोटिक्स की चली है तो एंटीबायोटिक्स ने ऐसे ऐसे बीमारियों को खत्म कर दिया, ऐसे ऐसे बीमारियों को खत्म कर दिया एंटीबायोटिक ने, जैसे प्लेग। प्लेग ऐसी बीमारी थी गांव की गांव खत्म हो जाती थी, प्लेग गांव की गांव खत्म हो जाती थी। प्लेग की बीमारी याद होगा तुमने हिस्ट्री में चूहे वाली पढ़ी होगी। प्लेग पैस्चुरेला पेस्टिस और यर्सिनिया पेस्टिस से होती है। वुपिंग कफ, काली खांसी, लंबे समय से जब खांसी चल रही हो उसको वुपिंग कफ कहते हैं। बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस से होती है बीमारियां। डिप्थीरिया की बात करें, गाल घोटू, ये सारे नाम जो हिंदी वाले हैं सब याद कर रहे हैं। वुपिंग कफ को काली खांसी, डिप्थीरिया को गाल घोटू, लेप्रोसी को कुष्ठ रोग कहते हैं। लेप्रोसी होती है माइकोबैक्टीरियम लेप्री से, डिप्थीरिया होती है कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरियाई से। ये ऐसी कुछ बीमारियां थी जिससे हमारे धरती पे लगभग लाखों करोड़ों लोगों की मौत हुई। इन कुछ बीमारियां इतनी हुई इन कुछ Microbes के चलते। आज हम एंटीबायोटिक के बिना इस दुनिया की कल्पना भी नहीं कर सकते। क्वेश्चन करें, The chemical substance produced by some microbes which can kill or retard the growth of other microbes are called. क्या नाम दिया जाएगा? आंसर सबका आ रहा है सी, हम उसे एंटीबायोटिक का नाम देते हैं। बोला गया, क्या बोला गया? Not correct बोला गया है, not correct. बताएं भाई, टोटल चार स्टेटमेंट है, चार स्टेटमेंट में से बताएं not correct कौन सा है। आंसर आ चुका है, not correct पूछा गया है, आंसर ए जाएगा, फर्स्ट ओनली। एंटीबायोटिक्स की बात करें, which is in a small concentration can kill और retard the growth of other, तो एटेन्यूएटेड नहीं होता है। एटेन्यूएटेड का मतलब क्या होता है ना कि जो पैथोजन वीक हो जाते हैं वो, तो उनसे हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स को, जैसे वायरस को वीक करने के बाद हम उससे, अ, वैक्सीन बनाते हैं, ना कि हम उसे एंटीबायोटिक्स बनाते हैं। तो फर्स्ट तो ऐसी गलत हो गया, बाकी सारे के सारे जो हैं वो बिल्कुल सही हैं। तो आंसर हमारा क्या जाएगा? Only first. Next, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो हैं उस समय वक्त, उस समय काम किस पे कर रहे थे? आंसर क्या ए आ रहा है सबका? स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे। बताओ भाई, स्ट्रेप्टोकोकस पे काम कर रहे थे, स्टैफिलोकोकस पे काम कर रहे थे, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग स्टैफिलोकोकस बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे। आंसर यहां पे डी जाएगा। अभी हमने जस्ट पढ़ा था ना इसके बारे में, स्टैफिलोकोकस याद रखेंगे, ठीक है। वो काम किस पे कर रहे थे? स्टैफिलोकोकस बैक्टीरिया पे। वहां पे आंसर गलत दे रखा है, ठीक है भाई। आंसर आना चाहिए क्या? डी आना चाहिए आंसर सबका। चलो नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट। याद रखना दोनों चीजें अलग हैं, स्टैफिलोकोकस और स्ट्रेप्टोकोकस। कौन से वर्ल्ड वार में इस्तेमाल हुई खूब सारी पेनिसिलिन की? Answer B, second world war जब चल रहा था उस समय इस्तेमाल हुई 1945 में। नेक्स्ट मैच करें, कौन सी बीमारियों का हिंदी नाम क्या है? बीमारियों का हिंदी नाम क्या है जल्दी से बताएं। Diphtheria, leprosy, whooping cough, plague. क्या आंसर आ रहा है सबका? सी, बिल्कुल C is the right answer. जैसे कैसे करेंगे हम, डिप्थीरिया की बात करें तो डिप्थीरिया को गाल घोटू कहते हैं, लेप्रोशी कुष्ठ रोग कहते हैं, हुपिंग कफ की बात करें तो हुपिंग कफ को काली खांसी कहते हैं, प्लेग की बात करें तो ब्लैक डेथ कहते हैं। वैसे हिंदी नाम नहीं है ब्लैक डेथ। फुल पोटेंशियल जो पेनिसिलिन का था एंटीबायोटिक के तौर पे, इसको किसने एस्टेब्लिश किया? Full potential, full potential of penicillin. Answer क्या सबका बी जा रहा है? फुल पोटेंशियल देने वाले फ्लोरी और चेन थे, तीनों नहीं थे, तीनों को तो नोबेल प्राइज मिली है, लेकिन फुल पोटेंशियल जब भी पूछा जाए तो चेन और फ्लोरी ही जाएगा। नेक्स्ट, अगले पेज पे आए, ये पेज सितारों से भर दें, इस पेज से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इस पेज से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। शायद 183 पेज नंबर है। ये पेज बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आना तय है, चाहे एक चाहे दो। इनमें कुछ केमिकल्स के बारे में पढ़ेंगे, इनमें कुछ एंजाइम्स के बारे में और इनमें कुछ बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ते हैं हम। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके क्वेश्चंस एग्जाम में आने ही आने हैं। तीन चार पैराग्राफ्स हैं, वहीं से क्वेश्चन बनते हैं और बहुत सिंपल। क्या क्या इंडस्ट्री और कॉमर्शियल प्रोडक्शन के लिए बनाई जाती हैं वो समझें। कुछ केमिकल्स बनाए जाते हैं जैसे ऑर्गेनिक एसिड्स, अल्कोहल्स और कुछ एंजाइम्स बनाए जाते हैं। डायरेक्ट याद होना चाहिए। सिट्रिक एसिड कौन से फंगस से बनाई जाएगी? एस्परजिलस नाइगर। याद करो एस्परजिलस एस्कोमाइसिटीज का मेंबर है।
एसिटोबैक्टर एसिटाई एक नाम का बैक्टीरिया है जिससे एसिटिक एसिड बनाई जाती है। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम नाम का एक बैक्टीरिया जिससे ब्यूट्रिक एसिड बनाई जाती है। लैक्टोबैसिलस नाम की बैक्टीरिया जिससे लैक्टिक एसिड बनाई जाती है। यहां पर एक बात तुमने गौर की होगी, सारे बैक्टीरिया हैं बस एक फंगस है, याद रखेंगे ये चीज। तुम्हें याद रहेगा हमेशा lactobacillus lactic acid, Clostridium butylicum तो ब्यूटी, तो यहां पे आ गया ब्यूटेरिक एसिड। तुम्हें यह भी याद रहता है एसिटोबैक्टर एसिटी तो एसिटिक एसिड, तो भूलते बस हो एस्परजिलस नाइगर। एस्परजिलस नाइगर जो है ना, तो एस्परजिलस नाइगर जो है तो बस इतना याद रखेंगे, एस्परजिलस नाइगर से सिट्रिक एसिड बनाई जाती है। ये हमने कुछ ऑर्गेनिक एसिड्स के नाम देखे हैं, आगे सुने। अब अगर मैं बात करूं एक ईस्ट की जिसका नाम है सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी, हमने अभी जाना कि इससे हम इथेनॉल बनाते हैं, ब्रूअर्स ईस्ट है। माइक्रोब्स का इस्तेमाल एंजाइम्स बनाने के लिए भी किया जाता है। अभी एनसीईआरटी ने लिखा था ऑर्गेनिक एसिड बनाने के लिए। हमने चार तरह के ऑर्गेनिक एसिड बनाए, क्या क्या? सिट्रिक एसिड एस्परजिलस नाइगर से, एसिटिक एसिड एसिटोबैक्टर एसिटाई से, क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम से हमने ब्यूट्रिक एसिड बनाया, और इसके बाद हमने यहां पे लैक्टिक एसिड बनाया लैक्टोबैसिलस से। ऐसे ही कई तरह के एंजाइम्स भी हम माइक्रोब से ही आज बना रहे हैं। आज तो इतने अच्छे अच्छे आ चुके हैं मार्केट में डिटर्जेंट्स। अगर, अगर शर्ट पे दाल गिरी है, दाल एक प्रोटीन है, तो इसके लिए प्रोटीएजेस आते हैं जो इसको खत्म करने का काम करेंगे। उन डिटर्जेंट से इनका सफाया होगा। अगर गिर जाती है घी तो वहां पे घी मतलब फैट है तो लाइपेजेस का इस्तेमाल होता है। तो लाइपेजेस की बात करें, ये डिटर्जेंट्स में इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि जो ऑयली स्टेन्स हैं उनको हटाया जा सके इन एंजाइम्स की मदद से। जो लॉन्ड्री में कपड़े धोए जाते हैं वहां इन चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। बॉटल्ड फ्रूट जूसेस होते हैं, तुमने देखा होगा जो घर में जूसेस हम तैयार करते हैं उसमें फाइबर्स होते हैं, उसमें थोड़ा सा देखा होगा तुमने कुछ कुछ चीजें होती है मिली हुई, लेकिन जो बॉटल में जो पैकेट जूस होते हैं, जो पैकेज्ड होते हैं, उसमें देखा होगा तुमने बिल्कुल क्लियर होती है। तो ये क्लैरिफाई कैसे किया जाता है? जो बॉटल्ड फ्रूट जूसेस होते हैं जो तुम मार्केट से लेते हो वो बिल्कुल क्लियर दिखते हैं जो तुम घर से तैयार करते हो उसको कंपैरिजन में। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो बॉटल्ड जूसेस हैं उनमें हमने किसका इस्तेमाल किया? पेक्टिनेज का। तुम जानते हो ना मिडिल लैमला कैल्शियम पेक्टेज होती है, तो कैल्शियम पेक्टेज को डिसॉल्व करने के लिए पेक्टिनेज एंजाइम का इस्तेमाल किया जाता है और प्रोटीएज एंजाइम का इस्तेमाल करते हैं। फैक्ट्रीज में जैसे बहुत सारे रियल जूस हैं, देखा होगा तुमने, बिल्कुल लगता है ना क्लीन, बिल्कुल क्लियर। तो हमने कौन से एंजाइम इस्तेमाल की? पेक्टिनेज और प्रोटीएजेस। इस पूरे पैराग्राफ में काम की बात, हमने लाइपेजेस का इस्तेमाल कहां किया? लॉन्ड्री में ऑयली स्टेन्स को हटाने के लिए। फ्रूट जूसेस में कौन से एंजाइम्स का? प्रोटीएजेस और पेक्टिनेजेस का। आगे सुने, सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रेप्टोकाइनेज। स्ट्रेप्टोकाइनेज जो है एक काम की दवा है जो कि क्लॉट बस्टर के तौर पे काम में आती है। अगर खून में थक्के जम गए हैं तो उन थक्कों को दूर करने के लिए, उन क्लॉट्स को दूर करने के लिए हम एक बैक्टीरिया का इस्तेमाल करते हैं जिनका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस। जेनेटिक इंजीनियरिंग का सहारा लेकर, बायोटेक्नोलॉजी का सहारा लेकर हमने स्ट्रेप्टोकोकस को इस्तेमाल किया और हमने एक एंजाइम यहां से बनाया जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकाइनेज। और यहां से हमने तैयार की कि ब्लड वेसल्स में जो भी पेशेंट जो हार्ट अटैक जिनको आने वाला है, मायोकार्डियल इंफार्क्शन जिनका हार्ट अटैक का प्रॉब्लम चल रहा है, उनमें अगर ब्लड वेसल्स में क्लॉट्स बने हैं तो कौन सा है? स्ट्रेप्टोकाइनेज का इस्तेमाल करते हैं। पूछा जाएगा क्लॉट बस्टर कौन है, तो बोलेंगे स्ट्रेप्टोकाइनेज है। कुछ और भी बायोमोलिक्यूल तैयार किए गए, ये भी गजब का है, साइक्लोस्पोरिन ए। ये उन पेशेंट्स को दिया जाता है जिसमें ऑर्गन का ट्रांसप्लांटेशन हुआ है। अगर मुझे जरूरत है किसी किडनी की, अगर मैं किसी पेशेंट, अगर मैं किसी पर्सन से मैं किडनी ले रहा हूं, मेरी इम्यून सिस्टम क्या पता उसके खिलाफ काम करने लगे, जब क्योंकि किडनी मेरे बाहर के सेल्स आए हैं, किसी के बॉडी के सेल्स मेरे बॉडी के सेल्स में आए हैं, उस वक्त में दी जाती है साइक्लोस्पोरिन ए, ताकि इम्यून इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट दिया जा सके। इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट मतलब इम्यून, इम्यून सिस्टम को सप्रेस करने के लिए चीजें दी जाएं। साइक्लोस्पोरिन ए जो नाम की दवा है ये बनाई जाती है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम नाम के फंगस से। यहीं पर बच्चों में कंफ्यूजन होती है, हमने कौन से फंगस से बनाया? ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से। यहां पे हमने बैक्टीरिया से बनाया था स्ट्रेप्टोकाइनेज। नाम भी याद रखना बहुत इजी है। स्ट्रेप्टोकोकस से हमने स्ट्रेप्टोकाइनेज बनाई, और यहां पे याद रखना है साइक्लोस्पोरिन ए हमने फंगस से बनाया जिसका नाम था ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। एक और दवा हमने बनाई, एक और बायोएक्टिव मॉलिक्यूल हमने बनाया जिसका नाम है स्टैटिन। ये कौन से फंगस से बनाई गई? ये ईस्ट से बनाई गई, सैक्रोमाइसिस सेरिवेशी से नहीं, मोनास्कस पुरपुरियस से बनाई गई, जो आज के टाइम पे ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है। काम की चीजें हैं, फिर से सुने, काम की चीजें हैं, फिर से सुने, डायरेक्ट ये चीजें पूछी जाती हैं तुमसे। अगर तुमसे पूछा जाएगा कि स्ट्रेप्टोकाइनेज नाम का जो एंजाइम है वो कौन से बैक्टीरिया से तैयार किया गया, तो बोलेंगे स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से। काम क्या आता है? Clot buster. जो भी पेशेंट हार्ट अटैक जिन्हें आने वाला है या जिनके ब्लड वेसल्स में क्लॉट जम गए हैं, उन क्लॉट को फोड़ने के लिए, उन क्लॉट को हटाने के लिए इस्तेमाल करते हैं स्ट्रेप्टोकाइनेज का। दो चीजें और, साइक्लोस्पोरिन ए का इस्तेमाल हम करते हैं कहां? जिन पेशेंट्स को इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स के तौर पे चीजों का इस्तेमाल होता है जिनमें ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया गया है। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से तैयार की जाती है साइक्लोस्पोरिन ए। एक ब-, बस बगल में लिख लो ना, जो काम की चीज है ना बगल में लिख लो। क्या लिखना है तुम्हें वो सुनो। सबसे पहले यहां पर लिखो स्ट्रेप्टोकाइनेज, स्ट्रेप्टोकाइनेज लिखो। कहां से तैयार की गई? तो तैयार की गई स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से। स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से क्या काम में आती है? Clot buster. ये हो गया हमारा पहला। ये स्ट्रेप्टोकोकस क्या है? ये एक टाइप का बैक्टीरिया है। नेक्स्ट, बगल में लिख लो एनसीईआरटी के। अगली चीज क्या तैयार की गई? साइक्लोस्पोरिन ए तैयार की गई। ये कहां से तैयार की गई? ये ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से तैयार की गई। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से तैयार की गई। इसका काम कब आता है? जब ऑर्गन ट्रांसप्लांट पेशेंट को दिया जाता है एज अ इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स के तौर पे। ऑर्गन ट्रांसप्लांट में ये चीजें दी जाती हैं। और ये क्या है? फंगस है। और एक और जो नाम हमारा बचा वो नाम है स्टैटिन्स का। स्टैटिन्स किससे तैयार की जाएगी? तो ये तैयार की जाती है मोनास्कस पुरपुरियस से। मोनास्कस, ये क्या है? ये एक टाइप का ईस्ट है जिसका काम कब होता है? ब्लड में जो कोलेस्ट्रॉल मौजूद है उसको कम करने के लिए, ब्लड में जो कोलेस्ट्रॉल होता है उसको कम करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है, जो ब्लड में कोलेस्ट्रॉल होता है। ठीक है, अब जो कोलेस्ट्रॉल बना रहा होता है, अब जो कोलेस्ट्रॉल बना रहा होता है, जो एंजाइम हमारे बॉडी में, उसके साथ ही जाकर उससे लड़ने लगता है ये, तो आराम से ही काम हो जाता है। ये इतने फेमस है ना, ये इतने फेमस है तुम्हें क्या बताऊं। सबने लिख लिया है? बताओ। सुमेध, सुहैल, प्रिंस, दलीप, ऋषिकेश, सबने लिख लिया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलें आगे क्वेश्चन करें, बिना देखे एनसीईआरटी की क्वेश्चन करने का ट्राई करें।
आंसर आ रहा है, डायरेक्ट देखा तुमने हार्ट अटैक, आंसर क्या लगाओगे? सबका आंसर बी आना चाहिए, स्ट्रेप्टोकाइनेज। स्ट्रेप्टोकाइनेज क्लियर है भाई? तो आ गया तुम्हारा स्ट्रेप्टोकाइनेज। कौन से बैक्टीरिया से? स्ट्रेप्टोकस बैक्टीरिया से बनाई गई। Next, enzyme which has the fibrinolytic effect. Fibrinolytic effect, fibrins को तोड़ने के लिए जिस एंजाइम का इस्तेमाल होगा हम उसे क्या बोलेंगे? हम उसे स्ट्रेप्टोकाइनेज बोलेंगे। जो हमारे ब्लड वेसल्स में क्लॉट हैं वो कहीं ना कहीं फाइब्रिनो, फाइब्रिन्स होते हैं काफी सारे, उनको हटाने के लिए इस्तेमाल करते हैं किनका? स्ट्रेप्टोकाइनेज का इस्तेमाल करते हैं। तो एंजाइम्स में याद रखने वाली चीजें जो हैं, पेक्टिनेज है, लाइपेज है, प्रोटीएज है, ये सब चीजें हमें इस्तेमाल में याद रखनी है। और बाकी नीचे की तो दो दवाइयां हैं, एक याद रखेंगे स्टैटिन और एक याद रखेंगे साइक्लोस्पोरिन, यही तो है बस। चलो ये आ जाओ, इसमें बताओ ए में क्या होगा, बी में क्या होगा, सी में क्या होगा, डी में क्या होगा। Microbes के नाम, साइंटिफिक नेम, प्रोडक्ट और मेडिकल एप्लीकेशन उनका क्या है। साइक्लोस्पोरिन ए बनाने के लिए हमने किनका इस्तेमाल किया? जल्दी से बताओ भाई आंसर क्या आ रहा है। इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं यहाँ पे, वैसे तो इतना नहीं आता, मैच the following में आता है, लेकिन ऐसे ही बनते हैं क्वेश्चन इसी पेज से, और जो करवा रहा हूं वैसे ही क्वेश्चन आएंगे। आंसर सबका क्या ए आ रहा है? जिनका ए आ रहा है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि यहां पे ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम है जिससे साइक्लोस्पोरिन ए बनाया गया, जो कि इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट के तौर पे बिहेव करता है और एक टाइप का फंगस है। मोनास्कर पुरपुरियस की बात करें, ये एक टाइप का ईस्ट था जो कि ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम कर रहा था। स्टैटिक का मतलब ही होता है कम करना, स्टैटिक ग्रोथ है ना। स्टैटिन का जो फंक्शनिंग है, स्टैटिन का काम हमने देखा था ना, blood cholesterol lowering agent, competition कर कर उसने क्या किया था, उसको रोकने का काम किया था। तो क्या बोलेंगे आंसर? आंसर सी जाना चाहिए। कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन, लड़ाई कर कर उसने उस एंजाइम को ब्लॉक कर दिया था साइड, जो कि आगे कोलेस्ट्रॉल का सिंथेसिस करता। आंसर सी जाएगा। नेक्स्ट, बियर और ब्रेड बनाने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? बियर और ब्रेड बनाने के लिए एक कॉमन ईस्ट होता है जिसका इस्तेमाल करते हैं। आंसर आ रहा है सबका सी, सी आ रहा है सबका, बिल्कुल। नेक्स्ट लगाओ, बैक्टीरिया से कौन, फंजाई से कौन?
क्या आंसर सबका डी आ रहा है? क्योंकि देखते ही पता चल गया होगा सिट्रिक एसिड एस्परजिलस नाइगर नाम के फंजाई से, इथेनॉल भी ईस्ट से इस्तेमाल होता है, तो ईस्ट भी तो फंजाई के एस्कोमाइसिटीज का ही एग्जाम्पल है। तो आंसर सबका डी आना चाहिए। आंसर जिनका भी डी आ रहा है वो बिल्कुल सही है। सिट्रिक एसिड एस्परजिलस नाइगर नाम के फंजाई से हमने बनाई, इसके बाद एसिटिक एसिड एसिटोबैक्टर एसिटाई नाम के बैक्टीरिया से, ब्यूट्रिक एसिड क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम नाम के बैक्टीरिया से, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया से बनाई, एसिड, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया से हमने बनाई लैक्टोबैसिलस से, और इथेनॉल हमने बनाई ईस्ट से, सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करें, इसमें तो क्लियर हो जाना चाहिए कि अब कौन-कौन क्या कैसे कैसे क्या होगा। आंसर आ चुका है क्या? आंसर आना चाहिए तुम्हारा बी। अगर बी आ रहा है तो तुम बिल्कुल सही हो। एस्परजिलस नाइगर की बात करें, एस्परजिलस नाइगर की बात करें तो हमने यहां से सिट्रिक एसिड बना लिया। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम की बात करें ब्यूट्रिक एसिड, सैक्रोमाइसिस सेरेवेशी से इथेनॉल बनाया हमने, और हमने ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम की बात करें अगर, कहां गया आंसर? आ रहा है कि गलत हो गया क्या आंसर हमारा? गलत हो गया क्या? वन का सी, टू का डी, वन का सी, टू का डी, मतलब दो तो ऐसे एलिमिनेट हो गए। वन का सी, टू का डी, थ्री का ए। हमारा आंसर सी आना चाहिए भाई, हमारा आंसर सी आएगा, गलत है यहां पे आंसर, आंसर सी आएगा। टाइपिंग एरर हो जाती है कभी कभी बीच में, आंसर हमारा सी आएगा, ठीक है, सी आएगा, ठीक है, बिल्कुल साफ गलत है वो, है ना। ए तो साफ गलत है, ए बी साफ गलत है, सी डी ए तक तो हम पहुंच चुके थे। अब आगे देखोगे तो ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से साइक्लोस्पोरिन ए तैयार किया गया, इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट, और मोनास्कस पुरपुरियस से हमने स्टेटिन तैयार किया, ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट, है ना। तो आंसर सिंपल सा क्या जाएगा भाई, सी जाएगा आंसर। नेक्स्ट आगे चलें, Microbes in sewage treatment, microbes in sewage treatment. Sewage क्या होता है पहले तो ये समझें। हमने इकोलॉजी में एक चैप्टर पढ़ा था जिसका नाम था एनवायरमेंटल इशू, उसी में हमने सीवेज पढ़ा था।
जो घरों से निकले जो पानी होते हैं जिसमें सब कुछ होता है, एक्सक्रेटा होता है, किचन के मटेरियल्स होते हैं, और डायरेक्ट वो गंगा नदी में गिरा दिया जाता है या यमुना नदी में गिरा दिया जाता है। नदियों में डालने के पहले हमें उस पानी का ट्रीटमेंट जरूर करना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है और एनसीईआरटी में थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में दी गई है। मैं आगे एक डायग्राम के थ्रू ये चीजें बताऊंगा तो तुम्हारे लिए ये चीज इजी हो जाएगी। इस डायग्राम के थ्रू, ये डायग्राम तुम्हें पूरे एनसीईआरटी को बता देगा कि यहां पे क्या चीज बताई गई है। ठीक है, चलो next. We know that large quantities of waste water are generated every day in cities and towns. ज्यादातर जो ये वेस्ट वाटर होता है इसमें ह्यूमन एक्सक्रेटा होता है, मींस ह्यूमन की पॉटी इसमें शामिल होती है। ये जो म्युनिसिपल वेस्ट वाटर है हम इसे सीवेज भी कहते हैं। मेनली हम इसे सीवेज ही कहेंगे, तभी हम सीवेज का ट्रीटमेंट हम इसे समझेंगे। ये जो सीवेज है इसमें ह्यूमन का एक्सक्रेटा बहुत ज्यादा अमाउंट में होता है, तो कहें कि ऑर्गेनिक मैटर का अमाउंट इसमें बहुत ज्यादा होता है। इसमें कई सारे टाइप के पैथोजेंस भी होते हैं। अगर ये पानी में चला गया, उस पानी को अगर कोई पी लिया तो उससे बहुत सारी बीमारियों भी देखने को हमें मिलेंगी, है ना। तो यहां पे अगर बात करें, डायरेक्ट ये रिवर्स और स्ट्रीम्स में इसको गिराना नहीं चाहिए, इसके पहले इन्हें ट्रीट करना चाहिए। Before disposal sewage must be treated in sewage treatment plant. Sewage को ट्रीट करने के लिए जो पानी गंदा है, जो पानी वेस्ट वाटर है, उसे ट्रीट करने के लिए हमारे पास सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट होती है। अब ऐसा तो नहीं है पानी को बिल्कुल प्योर बना देंगे, है ना, बिल्कुल प्योर तो नहीं बना पाएंगे सीवेज ट्रीटमेंट से, लेकिन हाँ उसमें अगर कुछ ट्रीटमेंट करते हैं तो पानी पीने लायक बन जाएगी। लेकिन ऐसा तो कर सकते हैं ना कि पानी में मोर पॉल्यूटेड वाटर ना डालकर उसमें लेस पॉल्यूटेड डालें, लेस पॉल्यूटिंग करें उसे, ताकि गंदा जो है वो कम होगा। जो पानी गंदा है, जिसको हम सीवेज कह रहे हैं, जिस पानी को हम सीवेज कह रहे हैं, तो ट्रीटमेंट जो सीवेज वाटर का होता है ये कहां होता है? सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में। इसे एसटीपीज कहते हैं, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। अब बात आती है कि कौन से बैक्टीरिया हैं जो ट्रीटमेंट करते हैं। तो बैक्टीरिया का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है। कैटेगरी कौन सा है, पहले कैटेगरी जाने। हेट्रोट्रॉफिक Microbes, वो बैक्टीरिया अपना खाना खुद नहीं बनाएंगे, दूसरे ऑर्गेनिक मैटर पे डिपेंडेंट रहेंगे जो सीवेज में नेचुरली प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो treatment of waste water is done by the heterotrophic microbes naturally.
ये काम में किसी भी आर्टिफिशियल एजेंट का, आर्टिफिशियल केमिकल का इस्तेमाल नहीं कर रहे। ये सारे काम कैसे चल रहे हैं? नेचुरल लेवल पे चल रहे हैं। सीवेज ट्रीटमेंट जो है वो कितने स्टेज में की जाएगी, यहीं से कहानी का शुरुआत होता है। सीवेज ट्रीटमेंट टोटल दो स्टेजेस में की जाती है। जो पहला स्टेज होगा उसे बोलते हैं प्राइमरी ट्रीटमेंट, जो दूसरा स्टेज होगा इसे बोलते हैं सेकेंडरी ट्रीटमेंट। ठीक है, कितने स्टेजेस में होंगी? दो स्टेजेस में होंगी। एक और तीसरा भी स्टेज होता है जिसे हम टर्शियरी ट्रीटमेंट कहते हैं, जिसको फिजिको केमिकल ट्रीटमेंट कहते हैं, जिसमें अल्ट्रावायलेट रेज, क्लोरीन वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है, ओजोन वगैरह का, लेकिन वो हमारे सिलेबस में नहीं है। हमारे पास दो ही हैं, एक तो प्राइमरी ट्रीटमेंट और एक सेकेंडरी ट्रीटमेंट। प्राइमरी ट्रीटमेंट को क्या बोलेंगे? Physical treatment. Secondary treatment को क्या बोलेंगे? Biological treatment. तो तुमसे पहली चीज पूछा जाए अगर कि दोनों ट्रीटमेंट में से बैक्टीरिया का इस्तेमाल हम किसमें करेंगे, तो बोलेंगे बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट में। हम इसे बायोलॉजिकल क्यों कह रहे हैं? क्योंकि यहां पे बैक्टीरिया का इस्तेमाल होगा। कई तरह के टैंक होंगे। टैंक का नाम जाने पहले, टैंक का नाम जाने पहले aeration tank, secondary settling tank, anaerobic या एक्टिवेटेड स्लज डाइजेस्टर, ये तीन तरह के टैंक सेकेंडरी ट्रीटमेंट में इस्तेमाल की जाती है। प्राइमरी ट्रीटमेंट में बस एक टैंक का इस्तेमाल होगा, जिसका नाम है, एक सिंपल सा टैंक होगा जिसमें दो प्रोसेस किए जाएंगे, फिल्ट्रेशन और सेडिमेंटेशन। नाम बस इसलिए बताया कि सुना सुना सा लगना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं हम, तो चीजें हमारे लिए इजी हो जाएंगी। सिंपल वे में एक मैंने यहां पे डायग्राम ड्रॉ किया है ताकि जिससे चीजें तुम्हें इजी में समझ में आ जाएं। पूरी एनसीईआरटी की एक समरी है ये, ध्यान से सुनेंगे यहां पे क्या क्या यहां पे कॉन्सेप्ट है। बनाने की जरूरत नहीं है, इसकी जो पीडीएफ है वो तुम्हें मिल जाएगी, तुम स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। वैसे इसकी जो पीडीएफ है वो Telegram channel Beats For Biology पे मिल जाएगी, तो रिवीजन में काम में आएगा। अब सुने ध्यान से यहां पे क्या है, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे इस चीज को क्या बनाया गया है यहां पे, ठीक है। चलो आगे देखो। सबसे पहले हमने टोटल कितने टैंक्स लिए हैं? एक टैंक ये हुआ जो प्राइमरी ट्रीटमेंट में काम में आ रहा है। हमने कहा था सेकेंडरी ट्रीटमेंट में हम तीन टैंक लेंगे, ये तीन टैंक हमारे पास है, ये अलग टैंक है, इसको भी छोड़ दो, मैं आखिरी में बताऊंगा। ये टर्शियरी ट्रीटमेंट है, हमारे सिलेबस में ये चीज नहीं है, ठीक है। अब आगे सुने, सबसे पहले ये सीवेज वाटर, जो घरों का गंदा पानी है जिसमें एक्सक्रेटा का अमाउंट काफी ज्यादा है, वो पानी को हम इधर से इस सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में हम यहां से हमने इसे पास करवाया। ध्यान से सुनेंगे एक एक चीज यहां पे। जब हमने इसे पास करवाया तो पास करवाने के लिए हमने यहां पे एक फिल्टर लगाया, देख सकते हो एक फिल्टर लगा है। इस फिल्टर में क्या हुआ कि जितने भी बड़े-बड़े पार्टिकल्स थे, बॉटल्स थे, कपड़े थे, वो सारे इस फिल्ट्रेशन पेपर के कारण, ये बड़ा सा जाली होता है, इसके पहले सारी चीजें छन गई। तो क्या बोल सकते हैं, जितनी भी सॉलिड वेस्ट थी वो सारी की सारी इस फिल्टर, जो फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन है, इसके पहले ये सारी सारी चीजें सीवेज वाटर की पहले हो गई। लेकिन अभी भी पानी ऐसा होगा जो कीचड़ जैसा भरा होगा। बिल्कुल, अब आगे सुनो। अब आगे आकर एक टैंक है जिसका नाम है प्राइमरी सेटलिंग टैंक। टैंक का नाम क्या है? प्राइमरी सेटलिंग टैंक नाम है। अब ये जो पानी इसमें आया होगा, मुझे बताओ क्या ये पानी पीने लायक है? नहीं, अभी तो सिर्फ हमने सॉलिड वेस्ट हटाए हैं, अभी हमने बॉटल्स हटाए, कपड़े हटाए, कुछ एक्सक्रेटा भी हटाया हमने इधर, जो फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन से पास नहीं हो पाया। अब अगला प्रोसेस है प्राइमरी सेटलिंग टैंक में लाओ। कौन से टैंक में? प्राइमरी सेटलिंग टैंक में लाओ। अब जब प्राइमरी सेटलिंग टैंक में हम लाए तो क्या कुछ ऐसा होगा जो जैसे पानी जब इसमें ठहरेगा तो जो चीजें हैं इसमें, मान के चलो मिट्टी घुली हुई है, एक्सक्रेटा घुला हुआ है, क्या वो नीचे आकर बैठ जाएगा? ये चीजें नीचे आकर यहां पे बैठ जाती हैं। जो चीजें प्राइमरी सेटलिंग टैंक में जो नीचे आकर बैठ गई, हमने उन्हें कहा प्राइमरी स्लज। ठीक है, जो पानी ऊपर का है हम इसे लेकर जाएंगे प्राइमरी इफ्लुएंट को। जो पानी ऊपर रह गया इस पानी को हम लेकर जाएंगे अगले टैंक में जिसका नाम है एरेशन टैंक। अभी तक कुछ भी नहीं हुआ, अभी तक सीवेज वाटर को लाए, सॉलिड वेस्ट बाहर ही रह गया फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन के। अब प्राइमरी सेटलिंग टैंक में जो अंदर में कीचड़ वगैरह है वो नीचे की तरफ सेटल डाउन हो गया है, जिसे प्राइमरी स्लज कह रहे हैं, और जो ऊपर में पानी बचा है हम उसे प्राइमरी इफ्लुएंट कह रहे हैं। जो प्राइमरी सेटलिंग टैंक में तो primary effluent, primary settling tank में जो स्लज है वो प्राइमरी स्लज। अब इसका पानी जो है वो हम आगे पास कराते हैं कौन से टैंक में? एरेशन टैंक में पास हमने करा दिया। ये एरेशन टैंक में क्या हो रहा होता है? इस एरेशन टैंक में एक चक्की चल रही होती है। इस एरेशन टैंक में एक नीचे बहुत ही बड़ी चक्की चल रही होती है। ये चक्की चल रहा होता है और बाहर से इसमें ऑक्सीजन को डाल रहे होते हैं, बाहर से इसमें हवा को डाल रहे होते हैं। जब अंदर में चक्की चलती जाएगी और हवा जलता जाएगा तो बताओ क्या अंदर में ऑक्सीजन का लेवल बढ़ता चला जाएगा?
क्या अंदर में ऑक्सीजन का लेवल बढ़ता चला जाएगा? बिल्कुल ऑक्सीजन का लेवल अंदर बढ़ रहा होगा। अब जब ऑक्सीजन का लेवल अंदर बढ़ रहा होगा तो क्या बहुत सारे टाइप के एरोबिक माइक्रोब्स जो होंगे, क्या वो अंदर में ग्रो करने लगे होंगे? क्योंकि एरोबिक माइक्रोब्स जो होते हैं वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ही तो काम करते हैं ना, तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये चीजें यहाँ पे काम कर रही हैं। अब आगे सुने, यहाँ पे एक फ्लॉक्स का फॉर्मेशन होता है। ये फ्लॉक्स क्या है? अब एनसीईआरटी ने टर्म यूज किया है। यहाँ पे जब बहुत सारे एरोबिक बैक्टीरिया आ जाते हैं और प्लस इसमें कई सारे फंगस का भी ग्रोथ हो रहा होगा, तो फंगस और बैक्टीरिया, फंगस के जो फिलामेंट होते हैं ना और बैक्टीरिया, दोनों के कंपोजिशन को मिलाकर हम इन्हें फ्लॉक्स कहते हैं। पानी तो इसमें अभी भी बहुत गंदा है, पीने लायक तो पानी है ही नहीं। एरोबिक बैक्टीरिया को ऑक्सीजन मिल रही है। मुझे बताओ, एरोबिक बैक्टीरिया पानी में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है क्या उसको भी लेगा? तो बोलेगा कि मैं डिकम्पोज कर दूँगा, जितनी भी खराब चीजें हैं ना, जितने भी यहाँ पे ऑर्गेनिक वेस्ट हैं, मैं सबका डिकम्पोजिशन कर दूँगा, मुझे बस ऑक्सीजन दो। मुझे बताओ, एरोबिक बैक्टीरिया यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा जब पानी को साफ कर देगा तो क्या मैं कह सकता हूँ बीओडी का लेवल बहुत ही कम हो जाएगा? कब होगा बीओडी का लेवल कम? जब पूरी तरीके से साफ हो रहा होगा। क्योंकि तुम जानते हो जो पानी बहुत गंदा है, जैसे पानी बहुत गंदा था तो पानी बहुत गंदा, सीवेज वाटर, तो सीवेज वाटर में बीओडी का लेवल क्या बहुत ज्यादा होगा? बैक्टीरिया ने बहुत डिमांड करी होगी डिकम्पोज करने के लिए। अब क्या होगा यहाँ पे, जो चक्की चल रही थी जिसके कारण ऑक्सीजन का लेवल और भी पानी में बढ़ रहा था, एरोबिक बैक्टीरिया ने बहुत अच्छे से डिकम्पोज कर दिया। क्या मैं कह सकता हूँ पानी का बीओडी जो लेवल है वो काफी कम गया है। यहाँ से सैंपल जाँच किया जाता है कि क्या बीओडी का लेवल अब क्या चल रहा है, तो बीओडी का लेवल यहाँ पे क्या चल रहा है, ये सब चीजें यहाँ पे चेक की जाती हैं। तो पता चलता है कि जो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड है इसकी लेवल यहाँ पे और भी ज्यादा कम हो गई है। ठीक है, इसको फिर अगले टैंक में इस पानी को ले जाया जाता है। मुझे बताओ, जैसे जैसे अलग-अलग टैंक में पानी को शिफ्ट कर रहे हैं, क्या पानी प्रीवियस वाले से तो बहुत बेहतर होती चली जा रही है? इसमें पानी तो बहुत गंदा था, इसमें साफ हुआ क्योंकि चीजें सेटल हो गई और सॉलिड वेस्ट निकल गया। प्राइमरी इफ्लुएंट जब पास कराए रेशन टैंक में, चक्की चली, इसमें पानी और भी साफ हो गया। हमें पता चला बीओडी का लेवल तो और कम हो गया। ये बीओडी क्या है? बैक्टीरिया ने जितनी ऑक्सीजन की डिमांड की है, बैक्टीरिया ने जितनी भी ऑक्सीजन की डिमांड की है ऑर्गेनिक वेस्ट को डिकम्पोज करने के लिए, क्या यही बात है ना यहाँ पे?
अब इसके बाद आगे लेकर चले हम इस इफ्लुएंट को हम अगले टैंक में, जिसका नाम है सेकेंडरी सेटलिंग टैंक। अब बताओ क्या होगा, क्या यहाँ पे जितने भी फ्लॉक्स वगैरह हैं क्या वो नीचे की तरफ आकर इकट्ठा हो जाएँगे? जितनी भी वेस्ट चीजें बच रही हैं, अब तो बहुत ज्यादा नहीं होगा, तो वो नीचे आकर इकट्ठा हो जाती हैं जो फ्लॉक्स वगैरह यहाँ पे था। अब इसे हमने क्या कहा, सेकेंडरी एक्टिवेटेड स्लज। पहले वाले को क्या कहा था, प्राइमरी स्लज, दूसरे वाले को सेकेंडरी स्लज कहेंगे या एक्टिवेटेड स्लज कहेंगे, जो सेकेंडरी सेटलिंग टैंक में आया। जब इसमें पानी आया होगा, क्या ऊपर का पानी लगभग साफ है? लगभग साफ बोल सकते हैं, क्योंकि बीओडी का लेवल तो बहुत ही ज्यादा क्या हो गया, कम हो गया। अब इस पानी को डायरेक्ट नदियों में छोड़ा जा सकता है, नदियों में हम इसे छोड़ देंगे। लेकिन अगर इस पानी को पीना होगा तो हम इसके लिए टर्शियरी ट्रीटमेंट करवाएँगे, जिसको फिजिको केमिकल ट्रीटमेंट कहते हैं, जिसमें कई सारे डिसइंफेक्टेंट्स का इस्तेमाल करेंगे, अल्ट्रावायलेट रेज, ओजोन, क्लोरीन का, तो पानी को आगे पिया जा सकता है। लेकिन यहां से डायरेक्ट हम नदियों में छोड़ा जा सकता है। अब ये जो सेकेंडरी स्लज है, जो एक्टिवेटेड स्लज है, इसको यहाँ से निकाल लेंगे हम, किसी भी टैंक से हम इसको निकाल लेंगे और यहाँ से बहुत सारे बायोगैस का प्रोडक्शन होता है। यहाँ पे कई सारे एनारोबिक बैक्टीरिया आएँगे, क्योंकि यहाँ पे एरोबिक था क्योंकि हम यहाँ पे ऑक्सीजन पास कर रहे थे, और यहाँ पे कई सारे एनारोबिक बैक्टीरिया पनपेंगे जो कि इसमें से गैसेस को रिलीज करेंगे। कौन-कौन से गैसेस? मीथेन को, हाइड्रोजन सल्फाइड को, कार्बन डाइऑक्साइड को। ऐसे ही पानी यहाँ पे क्या हो जाता है, साफ हो जाता है। एक बार मेरे साथ एनसीईआरटी पढ़ना और जहाँ पे दिक्कत आएगी वहाँ पे फिर से हम उस चार्ट को देखेंगे, ठीक है। ध्यान से सुनो जरा सा। देखो यहाँ पे कई सारे बच्चे जो होते हैं ना, यहाँ पे कई सारे बच्चे ऐसे हैं, मुझे नहीं लगता कि ये सिलेक्शन ले पाएँगे इस बार, जो कमेंट में मैं देखता हूँ। तो तुम 2022 के लिए टारगेट करो, ठीक है। जो इश्क का इश्क चला रहे हैं ना यहाँ पे, जो इश्क लड़ा रहे हैं कमेंट में, 2022 के लिए तैयारी करो, आराम से तुम अभी रेस्ट करो, क्योंकि रात का टाइम है, साढ़े दस का टाइम है, फिर हम लोग ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे तक पढ़ेंगे, तो इतना रात में क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, है ना। तो उससे अच्छा कि यूट्यूब चैट से तो बेहतर व्हाट्सएप देता है ना फीचर, व्हाट्सएप पे तुम फोटो शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर तो कुछ हो भी नहीं सकता, यहाँ पे सिर्फ बातें हो सकती हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो प्राइवेट बातें हैं वो तो हो भी नहीं सकती हैं, तो जितनी भी करनी है वो व्हाट्सएप पे करो या फेसबुक पे करो, इंस्टा पे करो, कई सारे प्लेटफॉर्म है, लेकिन तुम टारगेट करो 2022 के लिए, तुमसे इस बार नहीं होना है, ठीक है, तुमसे इस बार नहीं होना है। अगर करना है तो साथ में पढ़ लो, यूट्यूब से अच्छे, लेकिन मैं प्लेटफॉर्म बता रहा हूँ, व्हाट्सएप काफी अच्छा है, टेलीग्राम काफी अच्छा है, उससे बेहतर इंस्टा है, और भी काफी लोग मिलेंगे वहाँ पे, है ना, तो कर सकते हो वहाँ पे। आगे देखें, प्राइमरी ट्रीटमेंट, प्राइमरी ट्रीटमेंट में हमने क्या किया था देखो, पहले प्राइमरी ट्रीटमेंट में हमारे पास दो चीजें थी, फिल्ट्रेशन और सेडिमेंटेशन। पहला प्रोसेस था फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन लगाकर नीचे में चीजें इकट्ठा हो गई, हमने इन्हें कहा सेडिमेंटेशन। चीजें यहां पे इकट्ठा हो चुकी हैं। सेडिमेंटेशन प्रोसेस के थ्रू जितने भी पार्टिकल्स हैं वो नीचे की तरफ बैठ जाते हैं, वो सेडिमेंटेशन है। प्राइमरी ट्रीटमेंट में दो चीजें चलती हैं, फिल्ट्रेशन और sedimentation. This treatment steps basically involves, पहला काम क्या करते हैं, फिजिकल रिमूवल ऑफ पार्टिकल्स। क्या जो बड़े-बड़े और छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स थे, क्या हमने उनको फिल्ट्रेशन के थ्रू हटा लिया? हमने यहां पे फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन लगाया था और इसके थ्रू हमने हटा लिया। और एक और प्रोसेस हमने किया सेडिमेंटेशन, जिससे जो चीजें थी वो प्राइमरी स्लज में यहां पर आकर बैठ गई, हम इसको भी यहां से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अब आगे ये चीजें हटाई जाती हैं। अब एक चीज है फ्लोटिंग डेब्रिस, वैसे कूड़े कचड़े जो फ्लोट कर रहे हैं इनको हटाया जाता है फिल्ट्रेशन के थ्रू, जैसे बॉटल्स वगैरह हो गए, ये सब चीजें। अब बाकी का जो मिट्टी और जो छोटे कंकड़ पत्थर बचते हैं इनको सेडिमेंटेशन प्रोसेस के थ्रू नीचे की तरफ गिरा दिया जाता है। जितने भी सॉलिड्स जो इकट्ठा हुए यहां पे, हमने सबको प्राइमरी स्लज का नाम दिया। और जो सुपरनेटेंट हैं, सुपरनेटेंट उनको कहा जा रहा है जो ऊपर में छन गए, ये इफ्लुएंट बनाने का काम करते हैं, तभी हमने ऊपर वाले को प्राइमरी इफ्लुएंट का नाम दिया। जो भी इफ्लुएंट है वो जो प्राइमरी सेटलिंग टैंक में है, अब उसको आगे कौन से ट्रीटमेंट में लेकर जा रहे हैं, अब उसे हम सेकेंडरी ट्रीटमेंट में लेकर जा रहे हैं। इस पूरे पैराग्राफ में कोई भी प्रॉब्लम, इस पूरे पैराग्राफ में बस ये बताया गया है कि यहां पे फिल्ट्रेशन का इस्तेमाल और यहां पे सेडिमेंटेशन का इस्तेमाल। फिल्ट्रेशन से बड़े-बड़े पार्टिकल्स को बाहर ही रोक लिया गया, सेडिमेंटेशन से चीजों को नीचे इकट्ठा करवाया, नीचे चीजें एक्यूमुलेट हो गई, हमने जिन्हें प्राइमरी स्लज कहा। ऊपर में जो पानी इकट्ठा है हमने उन्हें प्राइमरी इफ्लुएंट कहा। प्राइमरी इफ्लुएंट को अब सेकेंडरी ट्रीटमेंट में लेकर चलेंगे। ये सारा ट्रीटमेंट सेकेंडरी ट्रीटमेंट है, वो पहला जो था वो प्राइमरी ट्रीटमेंट था। चीजें क्लियर है यहां तक? आगे चलें, आगे चलो, क्या बात बोला जा रहा है वो ध्यान से सुने। स्लज का मतलब जो यहां पे गंदगी इकट्ठा हुई ना, उसे स्लज कह रहे हैं। सेकेंडरी ट्रीटमेंट को कोई बच्चा बताएगा कि हम इसे बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट ही क्यों कहते हैं? सेकेंडरी ट्रीटमेंट को बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम यहां पे बैक्टीरिया का इस्तेमाल कर रहे हैं। जो प्राइमरी इफ्लुएंट था, ध्यान से सुनते जाएंगे, प्राइमरी इफ्लुएंट जो है अब इसको कहां लेकर जा रहे हैं? बड़े से एरेशन टैंक में लेकर जा रहे हैं। लाइन क्लियर है? आगे सुने।
जहां इसे कॉन्स्टेंटली एजिटेट करवाया जा रहा है, जहां एक चक्की चलाई जा रही है, कॉन्स्टेंटली चलाई जा रही है और ऊपर से एयर यहां पे पास करवाया जा रहा है, एयर का पंपिंग यहां पे किया जा रहा है। इसके कारण क्या हुआ? इसके कारण बहुत सारे एरोबिक माइक्रोब्स जो हैं उनका बहुत ज्यादा ग्रोथ हुआ, हद से ज्यादा। अब यहां पे एक फ्लॉक्स बनती है। फ्लॉक्स वहां पे एक झुंड होता है। फ्लॉक्स में क्या-क्या चीजें होती है? माश होता है वहां पे, जो किसका होता है? बैक्टीरिया प्लस फंगस फिलामेंट्स का होता है, और एक वहां पे बन जाती है फ्लॉक्स स्ट्रक्चर। जब ये ग्रो कर रहे होते हैं एरोबिक बैक्टीरिया, तो उसमें जो माइक्रोब्स है वो ज्यादा से ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम कर जाता है जो प्राइमरी इफ्लुएंट्स में चीजें मौजूद थी। इसके कारण क्या वहां का जो बीओडी है, क्या वो काफी ज्यादा कम होने लगेगा? बीओडी क्या है? जो भी ऑर्गेनिक मैटर को डिकंपोज करने के लिए जो बैक्टीरिया ने ऑक्सीजन की डिमांड करी थी, वो अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन को ही हम बीओडी कहते हैं। जो सीवेज वाटर है तब तक ट्रीटमेंट करते हैं तब तक कि बीओडी कम ना हो जाए। तो बीओडी टेस्ट हम बार-बार मेजर करते रहते हैं, पानी का सैंपल लेकर। जब पता चलता है कि हाँ बीओडी का लेवल कम गया है, इसका मतलब पानी अच्छा है। तो the greater the BOD of waste water more its polluting potential. मानकर चलते हैं तुम्हारे बगल में एक तालाब है, उस पानी का बीओडी चेक किया गया, उस पानी का बीओडी बहुत ही कम आया, तो कहोगे मेरे तालाब का पानी बहुत ही साफ है। लेकिन जब सीवेज का पानी का तुम जब करोगे ये बीओडी जांच, तो पता चलेगा उसका बीओडी बहुत ज्यादा है। तो हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में कर ही क्या रहे थे? हम कर रहे थे कि बीओडी का लेवल ज्यादा से ज्यादा कम हो जाए। मुझे बताओ क्या यहां तक का प्रोसेस सबको क्लियर है? चलें आगे। अब इसके बाद ये सेकेंडरी ट्रीटमेंट है, यहीं पे ये सब सारे काम चलाए जा रहे होते हैं। जब बीओडी बहुत ज्यादा कम हो जाता है तो जो इफ्लुएंट बचा है उसको हम सेटलिंग टैंक में लेकर जाते हैं, जहां पे जो बैक्टीरियल फ्लॉक्स हैं वो इकट्ठा हो जाते हैं सेकेंडरी स्लज या एक्टिवेटेड स्लज के फॉर्म में। जैसे यहां पे जो भी चीजें हैं तो यहां का जो इफ्लुएंट्स है उसे हम लेकर गए यहां, और जो भी फ्लॉक्स था, जो बैक्टीरिया और फंगस के मासेस थे, वो नीचे इकट्ठा यहां पे हो जाते हैं। अब आगे सुने, एक स्मॉल पार्ट जो एक्टिवेटेड स्लज का, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइन मैंने वहां पे नहीं बताई थी, अब ये लाइन सुने। जो एक्टिवेटेड स्लज है, क्या वहां पे बैक्टीरिया और फंगस के फिलामेंट्स हैं? अब क्या करते हैं हम कि थोड़ा सा, बहुत ज्यादा नहीं, एक्टिवेटेड स्लज जो हमें मिला है, एक्टिवेटेड स्लज का जो थोड़ा सा पार्ट है फिर से हम एरेशन टैंक में डाल देते हैं।
ये जो यहाँ पे एक्टिवेटेड स्लज है, इसमें बैक्टीरिया तो बहुत सारे हैं, इसमें फंगस भी बहुत सारे हैं, तो इनको हम डाल देते हैं फिर से किसमें, एरेशन टैंक में। जैसे दही जमाने के लिए हम जो दही जमाने के लिए हम जामन का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे ही यहाँ पे एज ए इनोक्यूलम के तौर पे हमने सेकेंडरी स्लज को यहाँ से निकाला और हल्का सा डाल दिया इसमें, ताकि बैक्टीरिया का ग्रोथ और भी विगोरसली हो, बैक्टीरिया का ग्रोथ और भी बहुत ही ज्यादा तेजी से हो। A small part of the activated sludge फिर से पंप बैक किया गया एरेशन टैंक में, ताकि वो इनोक्यूलम के तौर पे, वो जामन के तौर पे वो फिर से काम चलता रहे। जो भी स्लज का जो पार्ट बच गया, जो मेजर पार्ट बच गया, उसको एक बड़े से टैंक में डालते हैं जिसे कहा जाता है एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर। ये जो है ये होता है एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर। अब इनको डाइजेस्ट करेंगे तो यहां से बायोगैस हमें मिलेगा। Here other kinds of bacteria जो कि एनारोबिक ग्रोथ हो रहा होता है, वो बैक्टीरिया और फंगस का जो फिलामेंट था जो स्लज में मौजूद था ऐसे फ्लॉक्स के तौर पे, वो उन्हें डाइजेस्ट करने का काम करते हैं। जब ये डाइजेशन चल रहा होता है तो ये एनारोबिक बैक्टीरिया प्रोड्यूस करते हैं बहुत सारे गैसेस को। तीन तरह की गैसेस यहां पे मिलती हैं, जिसमें मीथेन, हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड। इन सारे गैसेस को मिला दें तो बायोगैस तैयार हो जाती है, जहां से एनर्जी ले सकते हैं हम, घरों के बल्ब जलाए जा सकते हैं जैसे गांव में हम यूज करते हैं। प्योर वाटर का बीओडी कभी जीरो नहीं होता है, बहुत ही ज्यादा हद से ज्यादा प्योर है तो जीरो हो सकता है। चलो भाई, इतनी बातें क्लियर हैं। अब जो भी सेकेंडरी ट्रीटमेंट से हमने इफ्लुएंट निकाला वो डायरेक्ट हम नदियों में रिलीज कर सकते हैं। मुझे लगता है कि अब सारी बातें समझ में आ गई होंगी कि कैसे सेकेंडरी सेटलिंग टैंक से नदियों में पानी छोड़ सकते हैं। सेकेंडरी स्लज का हल्का सा हिस्सा फिर से एरेशन टैंक में डाल देते हैं और ये एक्टिवेटेड स्लज को लेकर जाते हैं एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर में, जहां पे कई सारे एनारोबिक बैक्टीरिया हैं जिनसे बायोगैस निकलने का काम होता है। ये पूरी की पूरी एनसीईआरटी हमारे यहां पे क्लियर हो गई है। क्वेश्चन करें जरा सा, देखते हैं कितनों को समझ में आया। डायग्राम वो हमेशा याद रखना।
चलो भाई देखो जरा सा, हमें जितनी भी चीजें crash course में जाननी थी नीट के लिए वो सारा जान चुके हैं हम। क्या आंसर आ चुका है? आंसर आना चाहिए ए। अगर ए आ रहा है तो तुम बिल्कुल सही हो। बस आराम से मैच करते चलो, देखो ऊपर से बस मैच करते चलो। Sewage in which physical treatment of sewage is done, primary treatment. The stage in which biological treatment of sewage is done, secondary. Name of the sediment in primary treatment, primary sludge. It is carried to aeration tank from primary settling. क्या ले जाया जाता है? प्राइमरी इफ्लुएंट को। Name of the sediment in, name of the sediment in secondary treatment, the activated sludge. Function of sludge digester, function of sludge digester पूछा गया है तुमसे, तो इसका क्या करवाओगे? फंक्शन ऑफ स्लज डाइजेस्टर, दो चीज रिपीट हो गई है क्या? कुछ तो गड़बड़ है। अच्छा नीचे के दो रिपीट हो गए हैं भाई, बाकी तुम समझ गए होगे कैसे तुम कर सकते हो, है ना, कैसे कर सकते हो वो आराम से कर सकते हो चीज, ठीक है। चले भाई आगे चलें, ये क्वेश्चन करो। क्वेश्चन आ चुका है, BOD refers to the amount of, क्या आंसर आ चुका है? आंसर क्या आना चाहिए? आंसर सी आना चाहिए। अगर आंसर सी आ रहा है तुम्हारा तो तुम बिल्कुल सही हो। देखो BOD refers to the amount of oxygen, कितना चाहिए ऑक्सीजन, कितना चाहिए किसको? बैक्टीरिया को। बैक्टीरिया को कितना ऑक्सीजन चाहिए, तो ये तो कुछ मेजर पॉइंट्स हैं। To be consumed if all the organic matter in 1 litre of water, ये हुआ एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन कि 1 लीटर पानी है उसमें हमने बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस मिला दी, उसको डिकम्पोज करने में बैक्टीरिया को कितने ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है, वही है amount of oxygen required by the bacteria, BOD. Next देखो, एक्टिवेटेड स्लज जो है, activated sludge should have the ability to settle quickly so that it can, आंसर क्या सी आ रहा है? Be rapidly pumped back from sedimentation tank to aeration tank. Sedimentation tank to aeration tank में डाल सकते हैं। सेडिमेंटेशन टैंक हम उसको बोल रहे हैं जो नीचे बैठ गया था एक्टिवेटेड स्लज, जो सेकेंडरी स्लज था, फिर हम एरेशन टैंक में थोड़ा सा हम डाल सकते हैं उसमें। Next, after secondary treatment a part of activated sludge is passed back to aeration tank as inoculum, while most of the part of the activated sludge को कहां पास किया जाएगा? एक्टिवेटेड स्लज का ज्यादातर जो हिस्सा होगा क्या हम एक्टिवेटेड स्लज डाइजेस्टर में पास कर देंगे? बिल्कुल आंसर। नेक्स्ट, ये जो ट्रीटमेंट बताया जा रहा है, बताओ ये ट्रीटमेंट क्या शो कर रहा है? हाँ, ये जो ट्रीटमेंट है ये हमें बता रहा है सेकेंडरी ट्रीटमेंट के बारे में, और सेकेंडरी ट्रीटमेंट को ही हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी कहते हैं। प्राइमरी ट्रीटमेंट फिजिकल ट्रीटमेंट था, सेकेंडरी ट्रीटमेंट बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट था। मिथेनोजेंस जो हैं वो क्या प्रोड्यूस करते होंगे? ये थोड़ा आगे का क्वेश्चन आ गया है लेकिन तुम कर सकते हो। मिथेनोजेंस जो हैं, जो एनारोबिकली ग्रो कर रहे हैं, वो यहां से क्या आंसर आ रहा है? डी, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन रिलीज कर रहे हैं। कहीं ना कहीं ये बायोगैस की कंपोनेंट हैं। एक एरियल व्यू देखा तुमने सीवेज प्लांट का, जब ऊपर से देखेंगे तो कुछ ऐसा लगेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। अब आगे सुने। You can appreciate how microbes play a major role in treating millions of gallons of waste water every day across the globe. पूरी दुनिया की बात करें तो millions of gallons of waste water इस्तेमाल हो रहे हैं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में, उनको ट्रीट किया जा रहा है। ये आज की मेथड नहीं है, बहुत सालों पहले से ये मेथड हम इस्तेमाल कर रहे हैं पूरी दुनिया में। आज तक कोई भी मैनमेड टेक्नोलॉजी नहीं आई है जो कि माइक्रोबियल ट्रीटमेंट को चैलेंज करे। अब अर्बनाइजेशन काफी ज्यादा हो रहा है, शहरीकरण बढ़ रही है, लोग गांव से शहर की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं, तो सीवेज का प्रोडक्शन भी ज्यादा हो रहा है, ज्यादा से ज्यादा क्वांटिटी में वो हो रहा है पहले से। तो जो number of sewage treatment plant हैं उस तरह से बढ़े नहीं हैं कि लार्ज क्वांटिटीज को वो ट्रीट कर पाए। तो अनट्रीटेड सीवेज जो है ये नदियों में डाल दिया जाता है, जिसके चलते पॉल्यूशन तो बढ़ ही रहा है, बाकी वाटर बॉर्न डिजीजेस जितनी भी हैं, चाहे वो टाइफॉइड हो, बहुत सारी बीमारियां यहां से हो रही हैं। तो हमारी जो गवर्नमेंट है वहां की ministry of environment and forest ने इनिशिएट किया गैप और ऐप।
जिसे हम गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान कहते हैं, ताकि हमारे देश की जो मेजर रिवर्स हैं उनको बचाया जा सके पॉल्यूशन से। इस प्लान के तहत बहुत सारे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाने थे ताकि सीवेज जो डिस्चार्ज हो नदियों में उसके पहले ही हम उनके ट्रीट कर सकें। तो सीवेज जो ट्रीटेड सीवेज है वही सिर्फ नदियों में हम छोड़ सकें। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो तुम्हारे आसपास भी होगा, काफी इंटरेस्टिंग और एडुकेटिंग एक्सपीरियंस है। क्वेश्चन करें, Which of the following steps is taken by the Ministry of Environment and Forest to protect rivers from water pollution? Answer क्या जाएगा? आंसर जाएगा डी, गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान। अब हम बात करेंगे माइक्रोब्स जो बायोगैस के प्रोडक्शन में काम में आती हैं। बायोगैस कहने का मतलब इसका मेन जो कॉन्स्टिट्यूएंट होता है वो होता है मीथेन। सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सा है? Predominantly methane. बायोगैस में बहुत सारी गैसेस हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट मीथेन। तो बायोगैस क्या है? एक ही गैस है? नहीं, मिक्सचर ऑफ गैसेस हैं यहां पे जो कि माइक्रोब्स प्रोड्यूस करते हैं, जो कि एज अ फ्यूल के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है। अब बात करें माइक्रोब्स को, हमने देखा बहुत सारे गैसेस प्रोडक्ट वो बनाने का काम करते हैं जब कहीं भी ग्रोथ या मेटाबॉलिज्म चल रहा होता है उनका। अब बात आती है कि माइक्रोब्स से गैस का प्रोडक्शन होता है, लेकिन गैस किस टाइप का आएगा वो किस चीज पे डिपेंड करता है। पहली चीज वो डिपेंड करता है वो कौन सा माइक्रोब है जो उसे डिकम्पोज करने का काम कर रहा है किसी भी सब्सटेंस को। दूसरी गैस डिपेंड करती है कि कौन से ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट को डिकम्पोज कर कर वो गैसेस निकाली जा रही हैं। तो ये दो चीजों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है, तो हम पता कर पाएंगे कौन से गैसेस वहां से निकल रहे हैं। तो टाइप गैस का कौन सा होगा वो माइक्रोब्स पे तो डिपेंड करती ही हैं, प्लस ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट पे भी डिपेंड करती हैं। हमने एग्जाम्पल्स देखा डो बनाने का, हमने एग्जाम्पल देखा चीज बनाने का, हमने बेवरेजेस में अल्कोहल वगैरह कई सारे बनाए। जो मेन गैस वहां प्रोड्यूस होता था तुम्हें याद होगा CO2, तभी चीज में वहां पे होल्स बने होते थे। हाउएवर कुछ बैक्टीरिया की अगर बात करें तो एनारोबिकली ग्रो करते हैं कई सारे सेलुलोजिक मटेरियल पे, और वहां से मीथेन के साथ दो गैसेस और भी आते हैं, CO2 और हाइड्रोजन। वैसे बैक्टीरिया जो CO2, hydrogen, methane वगैरह रिलीज करते हैं, ऐसे बैक्टीरिया को मिथेनोजेंस कहा जाता है। तो मिथेनोजेंस ये टाइप ऑफ बैक्टीरिया है और किस पे एक्शन हो रहा है इसका? सेलुलोज। तो अगर मान कर चलो गाय गोबर खा गाय गोबर कर रही है तो जो गोबर आ रहा है उसमें भी सेलुलोज का अमाउंट काफी ज्यादा है। गाय जो खा रही है तो वहां पे मिथेनोजेंस का एक्शन तो होता ही है।
तो मेथेनोजेंस एक कैटेगरी हो गया जिसमें एक कॉमन बैक्टीरिया जो हमें मिलता है वो है मिथेनोबैक्टीरियम, नाम इंपॉर्टेंट है। ये बैक्टीरिया जो हैं क्या हमें एनारोबिक स्लज में मिले जो सीवेज ट्रीटमेंट में? याद करो जब हम एक्टिवेटेड स्लज को, जिसका मेजर पार्ट, कुछ पार्ट तो हमने एज ए इनोक्यूलम के तौर पे एरेशन टैंक में डाल दिया था, लेकिन जो इसका मेजर पार्ट था वो सेकेंडरी स्लज डाइजेस्टर में हम डाल रहे थे, जहां पे कई सारे एनारोबिक बैक्टीरिया वहां पे डिकम्पोज करने का काम करते हैं फ्लॉक्स को, और वहां से गैसेस रिलीज होती हैं। एंड याद रखेंगे वो बैक्टीरिया का नाम क्या है, मिथेनोबैक्टीरियम। तो मिथेनोबैक्टीरियम का नेचर कैसा हो गया, एनारोबिक। ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये गाय के रुमेन में भी प्रेजेंट होते हैं। रुमेन क्या है, स्टमक का एक पार्ट होता है। बहुत सारे, जैसे गाय का जो खाना होता है उसमें सेलुलोज का अमाउंट बहुत ज्यादा होता है, तो वहां पे उसको डाइजेस्ट करने के लिए ये बैक्टीरिया वहां पे काम करते हैं ब्रेकडाउन के लिए। Do you think we human beings are able to digest the cellulose present in our foods? हम पचा नहीं सकते। पहले हमारे पास वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स हुआ करता था इसे पचाने के लिए, लेकिन आज वो रूडिमेंट्री हो चुका है, आज वो वेस्टिजियल हो चुका है। जो गाय का गोबर होगा, जो गाय का गोबर होगा उसमें मिथेनोबैक्टीरियम काफी ज्यादा होता है, क्योंकि गाय के एलिमेंट्री कनाल में बैक्टीरिया बहुत ज्यादा है इसको डाइजेस्ट करने के लिए। जो गोबर है इससे भी बायोगैस का प्रोडक्शन करते हैं, जिसे गोबर गैस भी कहा जाता है। जिसे क्या बोलेंगे, गोबर गैस भी जिसे बोलेंगे। अब देखते हैं जरा सा बायोगैस पावर प्लांट। ये देखें जरा सा, यही है बायोगैस पावर प्लांट। एक बार लाइन देखते चलेंगे और मैं सारी चीजें बताता चलूंगा। जो बायोगैस पावर प्लांट है एक कंक्रीट का टैंक है। ये जो टैंक बना हुआ है ये कंक्रीट का टैंक यहां पे बनाया जाता है, ठीक है। कितनी फीट गहरी है, 10 से 15 फीट ये डेप्थ इसकी होती है जमीन के नीचे, जिसमें bio waste are collected and a slurry of dung is fed. अब यहां पे देखें, अब यहां पे गाय का गोबर और पानी दोनों को तैयार करेंगे तो इसको स्लरी कहते हैं। अब यहां से गाय का गोबर और पानी दोनों मिक्स कर कर यहां से पास करा रहे हैं। धीरे धीरे देखोगे ये जो स्लरी है इसका अमाउंट डाइजेस्टर में काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा है। डाइजेस्टर में वही बैक्टीरिया होंगे जो इसे डाइजेस्ट करने का काम करेंगे। A floating cover is placed over the slurry which keeps on rising as the gas is produced in, in the tank due to microbial activity. अब देखें यहां पे, यहां पे कई सारे गैसेस यहां पे प्रोड्यूस होते हैं। अब यहां पे एक फ्लोटिंग कवर है, ये जो गैस होल्डर है ये एक फ्लोटिंग कवर है। तो जैसे ही अंदर में माइक्रोबियल एक्टिविटी स्टार्ट होगी तो क्या अंदर में गैसेस कंसंट्रेशन बढ़ने लगेगा। जब अंदर में गैसेस कंसंट्रेशन बढ़ने लगेगा तो एक ऊपर भी और थोड़ा सा उठता चला जाएगा।
जो बायोगैस प्लांट होती है इसके पास आउटलेट भी होता है जो कि एक पाइप से सप्लाई करते हैं। जैसे देखो इसमें काफी सारे गैसेस भरी हैं, मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है, ये सब जितने भी गैसेस हैं यहां से पाइप होल्डर के थ्रू गैसेस ये सब जा रही हैं। यहां पे एक नोजल लगा रहता है और यहीं से हम गैस से हम जो भी काम करना है हमें, हमें पहले तो खाना वगैरह भी बनाए जाते थे इससे, और बाकी बल्ब वगैरह भी जलाए यहां से जाते हैं। तो नियर बाई हाउसेस जितने भी हैं वहां तक सप्लाई कर दी जाती है। अब बात करते हैं यहाँ पे, जो मानकर चलो जिस स्लरी का इस्तेमाल हो गया, अब जिसे डिकम्पोज कर दिया गया, ये सारे के सारे स्लज जो हैं यहां पे इकट्ठा हो जाते हैं। अब हम इनका इस्तेमाल एज ए फर्टिलाइजर के तौर पे करते हैं। इनका इस्तेमाल किस पर्पस के लिए करेंगे? फर्टिलाइजर पर्पस के लिए इनका हम इस्तेमाल यहां पे करते हैं। तो the biogas, the spent slurry is removed through another outlet and may be used as a fertilizer. जो गाय का गोबर है वो ज्यादा क्वांटिटी में गांव में ही अवेलेबल हो पाता है, क्योंकि वहां पे गाय भैंस बहुत सारे होते हैं जो बहुत सारे पर्पस के लिए वहां पे लोग रखते हैं। बायोगैस प्लांट रूरल एरियाज में ही बनाया जाता है। जो बायोगैस प्रोड्यूस होता है उनके दो पर्पस लिए जाते हैं, एक कुकिंग के तौर पे, एक लाइटनिंग के तौर पे। लाइटिंग घरों के बल्ब जलाए जा सकते हैं और बाकी खाना बनाने के लिए इस्तेमाल में होता है। जो बायोगैस की टेक्नोलॉजी है हमारे इंडिया में जो एस्टेब्लिश हो पाया, ये दो कारण, ये दो लोगों के, दो कंपनीज के कारण हो पाया। एक तो आईएआरआई के कारण हो पाया, जिसे इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहते हैं, और एक केवीआईसी के कारण हो पाया, जिसे हम Khadi and village industries commission भी कहते हैं। ठीक है, तो ये इतना चीज हमें याद रखना है। काम की चीज जो याद रखने वाली है, मिथेनोजेंस में मिथेनोबैक्टीरियम और ये एनारोबिक, और बाकी हमने जो देखा यहां पे। चलो क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन देखो, लगाएं आंसर क्या जाएगा। फुल फॉर्म याद रखना बहुत जरूरी है ना, आईएआरआई का और केवीआईसी का। क्या आंसर आ रहा है सबका? डी। बोलो भाई, डी आ रहा है सबका? देखो मिथेनोजेंस की बात करेंगे तो मिथेनोजेंस क्या प्रोड्यूस करेंगे? मीथेन। फर्मेंटर्स क्या होते थे? बड़े बड़े बर्तन जिसमें Microbes को ग्रो कराया जा रहा है। ऑर्गेनिक वेस्ट इन वाटर की बात करें तो जितना ज्यादा पानी गंदा होगा उतना ज्यादा बीओडी ज्यादा होगा। और बाकी बायोगैस तो मीथेन रिच फ्यूल गैस, क्योंकि मीथेन का परसेंटेज ही सबसे ज्यादा होता है। Methanogens growing anaerobically on cellulosic material produced. अभी जस्ट क्वेश्चन आया था ये, जिसका तुमने आंसर लगाया था डी।
अब ये देखो यहाँ पे बताओ ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है। इसके रिस्पेक्ट में बताओ क्या ए इनलेट है, सी आउटलेट है, B is the chamber where contains left over slurry है। तो तुम्हें लग रहा होगा आंसर क्या जाएगा यहाँ पे, ए जाएगा। सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन बोला गया है। ए तो हमें इनलेट पता चल रहा है, सी आउटलेट है जो बायोगैस रिलीज हुआ है, नहीं, ये यहाँ पे जो स्लज आई थी उसके लिए यहाँ पे ये चीज बनाई जाती है। तो बी तो ऐसे ही गलत है, बी इज द, बी तो यहाँ पे गलत हो गया। सी में देखो, सी में क्या बोला जा रहा है, B is the chamber which contains left over slurry, नहीं वो तो सी के बारे में था, ये भी गलत। तो हमारा आंसर क्या जाएगा, ए। कई बच्चे कमेंट में डी लगा रहे हैं आंसर, डी नहीं जाएगा। अंशिका, प्रज्वल, डी नहीं जाएगा। इर्तिजा, डी नहीं जाएगा, आंसर ए जाएगा। देखें अच्छे से जरा उसे, बी में सी के बारे में बोला गया है और सी में बी के बारे में बोला गया है, इसलिए लफड़े हो रहे हैं, है ना। चलें आगे देखें। द टाइप ऑफ गैस जो प्रोड्यूस होता है वो किन बातों पे डिपेंड करता है, तो आंसर डी जाएगा, एक तो Microbes पे और एक ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट पे। अभी मैंने लाइन हाईलाइट करवाया था, ये बच्चे मिस कर जाते हैं ये वाला क्वेश्चन। तो टाइप ऑफ गैस दो चीजों पे डिपेंड करेगा, Microbes पे और ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट्स पे। नेक्स्ट देखें, in which of the following example CO2 gas is produced. CO2 gas किसमें प्रोड्यूस्ड हो रहा है? पहला fermentation of dough, cheese making, production of beverages, biogas production, alcoholic fermentation और lactic acid fermentation, lactic acid formation. जल्दी से बताओ CO2 गैस किसमें प्रोड्यूस हो रहा है, बताओ भाई आंसर, आंसर बताओ, क्या आंसर आ रहा है सी? क्या आंसर सी आ रहा है? हाँ, तो इन सब सारे चीजों में इस्तेमाल होगा। अभी तक हमने एनसीईआरटी में देखा था ये वाला चीज, देखो जरा सा, अभी ये चीज हमने देखा था यहां पे, कहां पे CO2 प्रोड्यूस हो रहा है, यहां पे दिया था एनसीईआरटी ने। फर्मेंटेशन ऑफ डो में, चीज मेकिंग में, प्रोडक्शन ऑफ बेवरेजेस में, तो यहां तो CO2 हो ही रहा है। तो बेवरेजेस की अगर बात करें तो बेवरेजेस की ही बात वहां पे की जा रही है, बेवरेजेस में ही इस्तेमाल हो रहा है, है ना, जैसे तो सब में हो रहा है ये चीज, तो याद रखेंगे A B C D. Lactic acid में ये काम नहीं हो पा रहा है। नेक्स्ट फिर से बताएं, इस बार सही करना भाई, इस बार डायरेक्ट लेबलिंग पूछी गई है। ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है और डी क्या है।
हाँ ये वाला चीज याद रखना, ये चीज रेस्पिरेशन में भी पढ़ते हैं, ये चीज रेस्पिरेशन में भी पढ़ते हैं, यहाँ पे CO2 का फॉर्मेशन नहीं होता है लैक्टिक एसिड बनाते समय। अरे यार हाँ भाई, तो सबका बी आ रहा होगा इसमें। बी वहाँ पे क्या है, स्लज निकल रहा है। ए में डंग और वाटर मतलब स्लरी तैयार हो रही है। डी में क्या है, डी में वहाँ पे डाइजेस्टर है। और सी की बात करें तो सी क्या है, सी गैस होल्डर है। Next, a peculiar odour that contains occurs that occurs in marshy areas is due to gas produced by. Answer B आ रहा है। हाँ भाई, पिकुलियर ओडोर कह सकते हैं आर्की बैक्टीरिया। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि तुम जानते हो ना मिथेनोजेंस के बारे में, मिथेनोजेंस के बारे में जानते हो ना, मिथेनोजेंस कौन से बैक्टीरिया से बिलोंग करते हैं? आर्की बैक्टीरिया। आंसर क्या जाएगा? बी। अगली चीज है microbes as biocontrol agents. Microbes जो बायोकंट्रोल एजेंट्स के तौर पे काम में आ रहे हैं। टाइम कितना हुआ? बाईस इक्यावन। ग्यारह बजे मिलेंगे भाई, ग्यारह बजे मिलेंगे। बस आठ से नौ मिनट का ब्रेक है, जल्दी से ब्रेक लो। आठ से नौ मिनट का ब्रेक है, जो भी खाना पीना है जल्दी से खाओ पियो।
चलो भाई तो स्टार्ट करेंगे हम लोग। Microbes as biocontrol agents, मतलब कुछ बायोलॉजिकल मेथड्स का हम इस्तेमाल कर कर हम प्लांट के डिजीजेस को कंट्रोल करेंगे और प्लांट में जो लगने वाले पेस्ट होते हैं, जो कीड़े मकोड़े होते हैं, हम उनको कंट्रोल करने का काम करेंगे। चलो स्टार्ट करें। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। Microbes as biocontrol agent, बस एनसीईआरटी की ढाई पेज बची हुई है, देखें जरा सा। प्लांट्स में बहुत ही सारी टाइप की बीमारियाँ हो जाती हैं, प्लांट में बहुत सारे कीड़े कीड़े मकोड़े लग जाते हैं, तो हम उनका केमिकल से सफाया ना कर कर कुछ बायोलॉजिकल मेथड से उनका सफाया करें। बायोलॉजिकल मेथड का इस्तेमाल कर कर हम अगर पेस्ट को और बीमारियों को अगर कंट्रोल कहते हैं तो वो होता है बायो कंट्रोल। मतलब बायोलॉजिकल मेथड से हम पेस्ट को कंट्रोल करें, हम बीमारियों को कंट्रोल करें। लेकिन आज के इस मॉडर्न सोसाइटी में ये जितने भी प्रॉब्लम्स टैकल किए जा रहे हैं, ये सारे केमिकल्स के थ्रू टैकल्स किए जा रहे हैं। कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का इस्तेमाल हो रहा है। अब इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है वो सुने। ये जितने भी केमिकल्स हैं, जो इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड, ये सब बहुत ही हार्मफुल केमिकल्स हैं, ये टॉक्सिक केमिकल्स हैं, ह्यूमन बींग्स के लिए काफी ज्यादा नुकसान है और वैसे ही एनिमल्स के लिए काफी ज्यादा नुकसान है और हमारे एनवायरनमेंट को भी ये पॉल्यूट कर रहा है।
पुराने टाइम पे डीडीटी को हम इस्तेमाल किया करते थे इंसेक्टिसाइड के तौर पे, लेकिन आज तो डीडीटी बैन है। इन सबसे सॉइल पॉल्यूशन भी होता है, ग्राउंड पॉल्यूशन होता है, जो ग्राउंड वाटर है वो भी पॉल्यूट हो जाती है, क्योंकि जब बारिश होगी तो वही सब केमिकल्स हमारे अर्थ में भी लीचिंग प्रोसेस के थ्रू चली जाएंगी, तो वहां पे भी प्रॉब्लम है। अब आगे देखो, अब आगे देखो, नेक्स्ट, यहां पे बात हो गई फ्रूट्स की, वेजिटेबल्स की, क्रॉप प्लांट्स की। तो बताओ क्या उनसे ये भी नुकसान हो रहा है? जल्दी से बताओ क्या ये भी नुकसान हो रहा है? ठीक है, अब आगे देखो, यहां पे वेजिटेबल्स का भी नुकसान हो रहा है, फ्रूट्स यहां पे पॉल्यूट हो रहे हैं, यहां पे जितने क्रॉप प्लांट्स हैं ये भी पॉल्यूट हो रहे हैं। जो हमारी मिट्टी है वो भी पॉल्यूट हो जाती है। वीडीसाइड का जब हम इस्तेमाल करते हैं वीड्स को हटाने के लिए, अब ये वीड्स क्या होती हैं? जो भी अनवांटेड प्लांट्स होती हैं उन्हें हम वीड्स कहते हैं। तो ये वीड्स को हटाने के लिए हम वीडीसाइड का इस्तेमाल करते हैं। अब बात आती है कि हम पेस्ट को, डिजीजेस को कैसे बायोलॉजिकल मेथड के थ्रू कंट्रोल करें। अगर हम बात करें एग्रीकल्चर में, तो पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए हमें किस पे डिपेंडेंट रहना होगा? नेचुरल प्रेडेशन पे डिपेंडेंट रहना होगा। एग्रीकल्चर का एग्जाम्पल ना लेकर मैं थोड़ा साइड का एग्जाम्पल लेता हूं। जैसे एक तालाब है जिसके कारण मच्छर बहुत पैदा हो रहे हैं, उस तालाब में मॉस्किटो के बहुत सारे लार्वा मौजूद हैं। उनको खाने के लिए उसमें हम गिरई मछली को डालते हैं, हम उसमें गैम्बूशिया मछली को डालते हैं। वो गैम्बूशिया मछली लार्वीवोरस होती है, लार्वा पे ही डिपेंड वो रहती है मॉस्किटो के। तो बात समझ में आ गई। यहां पर जो लार्वा है मॉस्किटो के, उनको कंट्रोल करने के लिए हमने वहां पे कोई मच्छर मारने वाले केमिकल नहीं डाले, हमने वहां पे एक मछली डाल दी जो खत्म कर देगी। वो भी एक बायोलॉजिकल कंट्रोल मेथड है। ऐसे यहां पे भी होता है कि चीज पे डिपेंडेंट रहना होगा, नेचुरल प्रेडेशन पे, कोई केमिकल पे नहीं, केमिकल्स पे नहीं। A key belief of the organic farmer, जो भी ऑर्गेनिक फार्मर हैं, a key belief of the organic farmer is that biodiversity further health. बात सिंपल सी है, a key belief of the organic farmer is that biodiversity furthers health. अब बात देखो यहां पे क्या है, सबसे पहले हमारे लिए जरूरी क्या है? बायोडायवर्सिटी, और उसके बाद किसकी बात आती है? हेल्थ की बात यहां पे आती है। अब क्या होता है, the more variety a landscape has the more sustainable it is. जितना ज्यादा लैंडस्केप, मान कर चलो लैंडस्केप क्या होता है, एक बहुत ही बड़ी साइज की लैंड होगी और वो चारों तरफ से मान कर चलो पहाड़ों से घिरी है। इकोलॉजी में तो हम इसे ही लैंडस्केप कहते हैं। अब यहां पे क्या होता है, मान कर चलो इंसान का कोई खेत है, ठीक है, कोई खेत है, वहां किसान काम कर रहा है। अब क्या होता है, अब वहाँ पे पेस्ट को हटाना है, जितने भी अनवांटेड पेस्ट हैं, जितने भी इंसेक्ट वगैरह हैं, अगर हमें उन्हें हटा, हटाना है तो अब क्या करना होगा उन्हें, वो इरेडिकेट तो हो नहीं पाएँगे। तो अब उन्हें क्या करना होगा, देखो प्रॉब्लम क्या होती है ना कि जब हम कीड़े मकोड़ों को मारते हैं तो उसके कारण कुछ ऐसे भी कीड़े मकोड़े मर जाते हैं जो हमारे इकोसिस्टम के बहुत इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन जब हम नेचुरल प्रेडेशन मेथड का इस्तेमाल करेंगे तो आराम से इकोसिस्टम भी हमारा पूरी तरीके से बैलेंस रहेगा। तो पुराने फार्मिंग के प्रैक्टिसेस को छोड़कर, केमिकल मेथड्स को छोड़कर, केमिकल मेथड्स क्या करते थे, यूजफुल को भी मार देते थे, हार्मफुल को भी मार देते थे। तो पहले एक हॉलिस्टिक अप्रोच चलता था, सबको मार देते थे। लेकिन अब हम जो इस्तेमाल कर रहे हैं नेचुरल प्रेडेशन टेक्निक, ये उनको ही निपटाया जाएगा जो वहाँ नहीं होने चाहिए। तो ऐसे ही वहाँ की जो फौना है, वहाँ की फ्लोरा, फौना बोला जाए तो मतलब वहाँ के जो एनिमल्स हैं, फ्लोरा बोला जाए तो वहाँ के जो प्लांट्स हैं, वो अब आराम से इंटरेक्शन कर सकेंगे, इकोसिस्टम पूरी तरीके से बैलेंस रह पाएगा। अब यहाँ पे The organic farmer holds the view that the eradication of the creatures that are often described as pest is not only possible but also undesirable, for without them the beneficial predator and parasitic insect which depend upon them as food or host would not be able to survive. बात सिंपल सी है कि जो हमारे नेचर में थोड़ी सी जो पैराग्राफ है ना, एरेडिकेटेड का मतलब होता है जड़ से उखाड़ फेंकना, ठीक है। अब यहाँ पे जितनी भी चीजें हैं ना, अगर हमें सबको हटानी है तो हम सहारा लेंगे प्रिडेशन टेक्निक का सहारा लेंगे और उससे ही हम इरेडिकेट कर सकते हैं, जड़ से उखाड़ फेंक सकते हैं उन क्रिएचर्स की जो हमारे काम की बिल्कुल नहीं है। तो बायो कंट्रोल मेजर का हम इस्तेमाल करते हैं तो टॉक्सिक केमिकल्स पे हमारी डिपेंडेंसी बहुत ही ज्यादा कम हो जाएगी, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड वगैरह पे। जो बायोलॉजिकल फार्मिंग है, approach is to become familiar with the various life forms. बहुत सारी चीजों के जानना पड़ेगा कि कौन क्या है, कैसे हैं, कौन से हैबिटेट में कौन प्रेफर करते हैं, कौन से कीड़े मकोड़े कहाँ रहते हैं। तो ये सब चीजों को जानने के बाद ही हम ये चीजें कर पाएँगे। ये पैराग्राफ यहाँ से इंपॉर्टेंट है। जो भी मैंने अभी तक बताया नहीं, सारी कहानी थी जो हमने कहीं ना कहीं इकोलॉजी में डील कर रखी है, ये सारी की सारी कहानी, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन तुम्हारा बनना स्टार्ट होता है। ये क्वेश्चन क्या कहता है सुनो। The very familiar beetle with red and black marking. Beetle एक तरह का कीड़ा है जिसके ऊपर में रेड और ब्लैक मार्किंग हो सकते हैं। The ladybird and dragonflies are useful to get rid of aphids and mosquitoes respectively. अब लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुने।
अब यहाँ पे क्या बोला गया है वो चीज ध्यान से सुनेंगे। जैसे एक बीटल है जिसका नाम है लेडी बर्ड, ठीक है, और एक है ड्रैगन फ्लाइज। अब ये किस लिए इस्तेमाल किए जाते हैं? अगर मुझे एफिड्स को हटाना होगा, एफिड्स भी एक टाइप का कीड़ा है, अगर मुझे एफिड्स को हटाना होगा, अगर मुझे एफिड्स को हटाना होगा तो मैं लेडी बर्ड का इस्तेमाल करूँगा। अगर मुझे ड्रैगन फ्लाइज को हटाना होगा तो मैं मॉस्किटोज का इस्तेमाल करूँगा। The very familiar beetle with red and black marking, the ladybird and dragonflies are useful to get rid of aphids and mosquitoes respectively. ये लाइन समझ में आई? लेडी बर्ड और dragonfly are useful to get rid of. हमें छुटकारा किनसे पाना है? हम नहीं चाहते एफिड्स ज्यादा, हम नहीं चाहते मॉस्किटोज रहें, तो एफिड्स को कंट्रोल करने के लिए हम लेडी बर्ड का इस्तेमाल करते हैं जो एक टाइप का बीटल है, और मॉस्किटो को कंट्रोल करने के लिए हम ड्रैगन फ्लाई का इस्तेमाल करते हैं। ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गए। अब आगे चलो। An example of microbial biocontrol agent that can be introduced in order to control butterfly caterpillar. अब देखो, बटरफ्लाई कैटरपिलर को अगर हमें कंट्रोल करना है तो कौन सी बैक्टीरिया वहाँ पे आएगी? बीटी। नाम क्या है? बैसिलस थुरिंजिएंसिस। ये बैक्टीरिया का नाम इंपॉर्टेंट है, इसको शॉर्ट में बीटी लिखा जाता है। ये जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस है ये छोटे-छोटे थैले में आती है मार्केट में, छोटे सैसे में आती है, ये छोटी-छोटी थैलियाँ में आती हैं ये ड्राई स्पोर के तौर पे। करते क्या है, इन स्पोर्स को घर लाया जाता है सैसे में, फिर उसमें क्या मिलाते हैं, पानी मिलाते हैं। पानी मिलाएँगे किसमें, बीटी के स्पोर पे पानी मिलाएँगे और उसको स्प्रे कर देंगे उन प्लांट्स पे जहाँ पे बटरफ्लाई के कैटरपिलर रहा करते हैं, जैसे ब्रासिका के पौधों पे, जैसे मस्टर्ड वगैरह अगर है तो फ्रूट ट्रीज पे करेंगे, where these are eaten by the insect larva. अब होगा क्या, समझना जरा, यहाँ पे बहुत ही टेक्निकल चीज है। हमें किसको हटाना है, बटरफ्लाई कैटरपिलर को किसके थ्रू हटाना है, तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस के थ्रू हटाना है। हम मार्केट गए, बीटी का सैशे लाए, वो स्पोर्स के फॉर्म में अवेलेबल था, हमने उन्हें पानी के साथ मिला दिया और उनको हमने स्प्रे किया मस्टर्ड के पौधों पे, फ्रूट ट्रीज पे हमने उन्हें स्प्रे किया। अब जब हम बीटी का स्प्रे हमने किया तो जो वहाँ पे लार्वा मौजूद हैं वो लार्वा इन बीटी को खाएगी। जब लार्वा इन बीटी के स्पोर्स को खाएगी तो होगा क्या, लार्वा के गट में जो लार्वा का एलिमेंट्री कनाल है उसमें तो वो टॉक्सिन रिलीज हो जाएगा, क्योंकि जहर ही तो है बीटी, क्योंकि केमिकल ही तो है पूरी तरीके से, जो बैक्टीरिया का अपना जो टॉक्सिन है वो है। अब लार्वा क्या होती है, लार्वा इसी चक्कर में मर जाती है। बात समझ में आई? तो bacterial disease will kill the caterpillar but leave other insect unharmed. बात समझ में आई? नुकसान सिर्फ किनको हुआ, बैक्टीरिया के कैटरपिलर को। हम नहीं चाहते थे वो रहे भी, है ना। तो सिंपल सी बात यहाँ पे याद रखेंगे।
Because of the development of methods of genetic engineering in the last decade or so, the scientists have introduced Bacillus thuringiensis toxin gene. ये आ चुकी है प्लांट में, यही इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। ये प्लांट पे कोई इंसेक्ट अगर अटैक करेगा तो आराम से वो मारा जाएगा। फिर से सुने, हमने मॉस्किटो को हटाने के लिए ड्रैगन फ्लाइज का, एफिड्स का हटाने के लिए लेडी बर्ड का इस्तेमाल किया हमने, ये चीज याद रहेगा। इसके बाद बटरफ्लाई कैटरपिलर को हटाने के लिए बीटी के स्पोर्स का हमने पानी के साथ मिलाया और उसके कारण लार्वा की मौत हो गई। अब आगे सुने, गट का मतलब एलिमेंट्री कनाल के लिए बोला जाता है। हाँ, अब एक बात आती है, दलीप सिंह ने पूछा है कि क्या इससे पूरी तो बायोडायवर्सिटी लॉस हो जाएगी, फिर तो होंगे ही नहीं। अब कुछ ही पौधों के लिए है ये, ब्रासिका और फ्रूट ट्रीज के पौधों के लिए है, समझ गए, ये इनके लिए सिर्फ है। बीटी कॉटन की बात करें तो बीटी कॉटन एक ऐसा ही एग्जाम्पल है जो कि कुछ स्टेट्स में ये कल्टीवेट किया जा रहा है बीटी कॉटन। तो यहां पे कोई इंसेक्ट का अटैक नहीं होता है। हम इसे बायोटेक एप्लीकेशन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। Biological control being development for use in the treatment of plant disease को कंट्रोल किया हमने। किससे ट्रीटमेंट कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, फंगस ट्राइकोडर्मा से कंट्रोल कर सकते हैं। जो ट्राइकोडर्मा जो एक टाइप का फंगस है, ये फ्री लिविंग है, ये किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहता। रूट इकोसिस्टम में जनरली देखने को मिलता है हमें। ये भी है सेवरल प्लांट पैथोजेंस को ट्रीट करने के लिए। तो अभी तक जितने भी देख रहे हैं ना इस पैराग्राफ में, वो हम देख रहे हैं प्लांट पैथोजेंस को ट्रीट करने के लिए हमने क्या देखा, हमने ट्राइकोडर्मा देखा, हमने देखा सब एग्जाम्पल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। चलो आगे, ये पैराग्राफ में कुछ बातें बहुत इंपॉर्टेंट, सुने ध्यान से। क्या है बातें? बैकुलो वायरसेस, कौन से वायरसेस हैं? बैकुलो वायरसेस, ये क्या है? पैथोजेंस हैं जो बीमारियां फैलाते हैं। That attack insects and other arthropods, and other arthropods. तो ये जो बैकुलो वायरसेस जो होते हैं ये किस पे हमला करते हैं? इंसेक्ट पे और कई सारे आर्थ्रोपोड्स पे। जो मेजॉरिटी ऑफ बैकुलो वायरसेस हैं ये बायो कंट्रोल एजेंट के तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं। The majority of the baculoviruses used as biocontrol agent are in the genus NPV. ये चीज याद रखना, क्या है इसका शॉर्टकट? NPV, nucleo polyhedro virus के नाम से ये जाना जाता है। देखो, जैसे एक बहुत बड़ा घराना है जिसका नाम है न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोवायरस, है ना, तो यही क्या करता है ना, यहां पे इंसेक्ट और आर्थ्रोपोड्स को यहां पे हटा देता है। ये जो वायरसेस होते हैं ना न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोवायरस, सब दोनों मिलते जुलते हैं आपस में, ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, किसी दूसरे को नहीं हटाएगा, ठीक है, तो ये किसी लिमिटेड को ही हटाने का काम करेगा। नैरो स्पेक्ट्रम होगा, ज्यादा ब्रॉड, ज्यादातर, अ, इंसेक्ट को नहीं मारेगा, नैरो स्पेक्ट्रम है, क्योंकि अगर किसी स्पीसीज को मारेगा तो सिर्फ उसी को मारेगा, ठीक है।
They have been shown to have no negative impact on plant पे कोई असर नहीं होता, मैमल पे इनका कोई असर नहीं, बर्ड्स पे कोई असर नहीं, फिश पे कोई असर नहीं, नॉन टारगेट इंसेक्ट पे कोई असर नहीं होता। अगर ये मारना चाहे, अगर ये मारना चाहेगा किसी इंसेक्ट या आर्थ्रोपोड को तभी वो मरेंगे, और वो खास तरह की स्पीसीज मरेगी आर्थ्रोपोडा के। तो एनपीवी या बैक्लोवायरसेस काफी अच्छे हैं जो डिजीजेस जो कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक है, तो ये सब चीजें हैं भाई, आईपीएम के तहत में आती हैं ये चीजें। इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, हम इनमें वो भी करते हैं कि जो स्पीसीज को हम चाहते हैं बचाना उनको हम यहाँ पे बचा लेंगे, और इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में ये चीजें ट्रीट की जाती हैं। कुछ क्वेश्चन करो और भी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। करेक्ट ऑप्शन चूज करें, दो स्टेटमेंट तुम्हारे सामने है। आंसर ए आ रहा है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। अभी हमने एनसीईआरटी में देखा था प्लांट डिजीजेस और पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए हमने बायो कंट्रोल का इस्तेमाल किया था। बायो कंट्रोल के इस्तेमाल से हमारा जो डिपेंडेंसी है वो टॉक्सिक केमिकल और पेस्टिसाइड पे बहुत कम हो गया। Next, BT strains have been used for designing novel. BT से हमने क्या तैयार किया? बैसिलस थुरिंजिएंसिस से हमने क्या इस्तेमाल किया? आंसर आ रहा है डी, हमने बीटी कॉटन के प्लांट्स तैयार किए। तो सब बायो इंसेक्टिसाइडल प्लांट्स है, इन प्लांट्स पे इंसेक्ट का असर नहीं होता। Integrated pest management discourage the excessive use of IPM. किस चीज को डिस्करेज कर रहा है, हमें क्या यूज नहीं करना चाहिए? आंसर बी, हमें ज्यादातर केमिकल पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। If we need to protect our crops from mosquitoes then we can use. Mosquito के लिए हमने क्या इस्तेमाल किया? आंसर ड्रैगन फ्लाइज का हमने इस्तेमाल किया, और एफिड्स के लिए हमने लेडी बर्ड बीटल इस्तेमाल किया, और जो बटरफ्लाई का लार्वा था उसके लिए हमने बैसिलस थुरिंजिएंसिस का इस्तेमाल किया। तो मॉस्किटो के लिए ड्रैगन फ्लाइज। जो बैकुलोवायरसेस हैं, जो न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरसेस थे, वो बायोकंट्रोल एजेंट थे। वो किन पे अटैक करते थे? वो मैमल्स पे अटैक करते थे? नहीं। वो फिश पे अटैक करते थे? नहीं। वो बर्ड्स पे अटैक करते थे? नहीं। तो किस पे अटैक करते थे? वो आर्थ्रोपोडा के मेंबर पे अटैक करते थे, और आर्थ्रोपोडा का ही बहुत बड़ा class जिसको हम इंसेक्टा कहते हैं।
Biological control, biological method of control of pest and diseases relies on. सारा का सारा मेथड जो है बस एक ही मेथड पे सारा बेस्ड है, जिसको हम नेचुरल प्रेडेशन कहते हैं। इंपॉर्टेंट है वो वर्ड जिसको हाईलाइट करवाया था, नेचुरल प्रेडेशन। नेक्स्ट, हमें अगर बटरफ्लाई कैटरपिलर्स को कंट्रोल करना है तो हम किस चीज का इस्तेमाल करेंगे? आंसर आ रहा है सबका डी, हम लोग बीटी का इस्तेमाल करेंगे। एक बार मैं सारा चीज फिर से बता दूं, लेडीबर्ड बीटल एफिड्स के लिए, ड्रैगन फ्लाइज मॉस्किटोज के लिए, एनपीवी की बात करें तो आर्थ्रोपोडा उसमें ही इंसेक्टा वगैरह आ जाएगा और इसी का बैक्लोवायरस आता है काम में। स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, नैरो स्पेक्ट्रम होगा, किसी खास को ही मारेगा जिससे नुकसान है। और बीटी की बात की थी हमने तो बस बटरफ्लाई कैटरपिलर के लार्वा को खत्म कर देगा तो बटरफ्लाई उससे आएंगे ही नहीं। Which is incorrect about NPV के बारे में गलत कौन सा लग रहा है तुम्हें? NPV, NPV species specific broad spectrum, देखते ही पता चल गया होगा कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम ना होकर नैरो स्पेक्ट्रम जाएगा। आंसर सबका सही है बी। हाँ जी, ब्रॉड स्पेक्ट्रम ना होकर नैरो स्पेक्ट्रम होना चाहिए। स्पीसीज स्पेसिफिक तो है ही, निगेटिव इंपैक्ट कुछ भी नहीं पड़ता प्लांट, मैमल्स, बर्ड्स और नॉन टारगेट इंसेक्ट पे। और आईपीएम के तहत आती है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, मतलब जिन पेस्ट को बचाना चाहते हैं उनको बचाया जाएगा। Next question, which of the following is one of the advantages of application of viruses as bioinsecticide? Advantage क्या है? एडवांटेज हमारा यही है क्योंकि ये स्पीसीज स्पेसिफिक हैं, यही हमारा एडवांटेज है। एडवांटेज ये है कि आईपीएम में आते हैं, मोर इफेक्टिव हैं, स्पीसीज स्पेसिफिक होने चाहिए थे, they have no negative impact on humans, plants, birds, mammals, किसी पे। तो यहां पे बोला गया एडवांटेज एक बताना है तो स्पीसीज स्पेसिफिक, और बाकी मैंने बताया करेक्ट किया जा सकता है सबको, मोर यहां पे नॉट नहीं होगा, they have no होगा, है ना। तो ये सब चीजें करेक्ट की जा सकती हैं। अब ये आखिरी टॉपिक आज का हमारा 15 मिनट का टॉपिक बचा है हमारा, सिंपल सा छोटा सा टॉपिक है, बायो फर्टिलाइजर्स। आज के टाइम पे तुम जानते हो पॉल्यूशन कितना बढ़ता चला जा रहा है। आज केमिकल फर्टिलाइजर्स भी हद से ज्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं, खेतों में पॉल्यूशन काफी बढ़ता चला जा रहा है। अब हमें ये प्रॉब्लम रियलाइज हो चुका है तो हम केमिकल फर्टिलाइजर्स का जो ज्यादा से ज्यादा यूज है उसको अब कम करना चाह रहे हैं।
अब हम ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। तुमने सुना होगा कई सारे ऑर्गेनिक फ्रूट्स आ रहे हैं मार्केट में, कई सारे ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स आ रहे हैं मार्केट में, है ना। बायो फर्टिलाइजर्स हम उन्हें कह रहे हैं जो ऑर्गेनिक फार्मिंग में इस्तेमाल किए जाते हैं। बायो फर्टिलाइजर्स में उन ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल होता है जो कि सॉइल के न्यूट्रिएंट क्वालिटी को और भी ज्यादा इनहेंस करने का काम करते हैं। जो मेन सोर्स है बायो फर्टिलाइजर्स के, उसमें ये तीन चीजें आती हैं। ये तीन ऑर्गेनिजम्स हैं जो सॉइल के न्यूट्रिएंट क्वालिटी को और भी ज्यादा इनरिच कर रही हैं। तो बायो फर्टिलाइजर्स कौन है? बायो फर्टिलाइजर्स वो ऑर्गेनिज्म है जिनके चलते सॉइल की न्यूट्रिएंट क्वालिटी और भी ज्यादा इनहेंस हो रही है। एनसीईआरटी ने तीन पैराग्राफ आगे दिए हैं। सबसे पहला जो पैराग्राफ है ये बैक्टीरिया के बारे में, सबसे पहला जो पैराग्राफ है ये बैक्टीरिया के बारे में, जो दूसरा पैराग्राफ है ये फंजाई के बारे में, और ये जो तीसरा पैराग्राफ है ये है सियानोबैक्टीरिया के बारे में। तो एनसीईआरटी ने यही तीन पैराग्राफ दिए हैं, सियानोबैक्टीरिया, फिर ये फंजाई वाली है, फिर ये बैक्टीरिया वाली है, है ना। ये तीन चीजें यहां पे, तो तीनों के बारे में यहां से क्वेश्चंस बनते हैं। समझो जरा सा, सबसे पहले कौन सा? बैक्टीरिया। हमने मिनरल, मिनरल न्यूट्रिशन में पढ़ा है, कई सारे लेगुमिनस प्लांट हैं जैसे सोयाबीन, कई सारे जो लेगुमिनस प्लांट हैं उनके जो रूट्स हैं वहां पे किस चीज का फॉर्मेशन होता है? नॉड्यूल्स का फॉर्मेशन होता है इस तरह से, ठीक है। कैसे हो पाता है? राइजोबियम बैक्टीरिया जो है इनके वजह से हो पाता है, और जिसकी वजह से नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन से प्लांट को जो न्यूट्रिएंट्स है वो नाइट्रेट बहुत अच्छे से प्लांट को मिल पाता है, और नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करने का काम कर रहे हैं, क्योंकि जो एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन है ना, वो प्लांट्स नहीं लेते। प्लांट्स नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स के फॉर्म में लेते हैं, तो उन्हें उसमें कन्वर्ट करने की जिम्मेदारियां किसको मिली हैं? बैक्टीरिया को ही तो मिली हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन से, ठीक है। कई सारे हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन से काम कर रहे हैं। अब पूछा जाएगा कौन से ऐसे बैक्टीरिया हैं जो सॉइल में फ्री लिविंग हैं, तो याद रखेंगे एजोस्पायरलम और एजेटोबैक्टर, जो सॉइल में नाइट्रोजन की कंटेंट को बढ़ाते हैं। याद करो ना, नाइट्रोजन कितनी इंपॉर्टेंट है इस बात से पता चल सकता है। इंसेक्टिवोरस प्लांट जिन्हें नाइट्रोजन की कमी हो जाती है, ब्लडरवॉर्ट को, वीनस फ्लाई ट्रैप को, अगर नाइट्रोजन की कमी हो जाती है तो वो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए इंसेक्ट को ट्रैप कर लेते हैं अपने लैमिना में, है ना, उनसे बनी होती है, उनकी पीचर बनी होती है, पीचर प्लांट वगैरह में, उसमें ट्रैप कर लेते हैं वो, ताकि नाइट्रोजन की कमी पूरी हो सके। तो प्लांट के लिए नाइट्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो इसमें नाइट्रोजन कहां से आएगा? तो नाइट्रोजन जो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है उसका फिक्सेशन करने का काम करते हैं ये।
एजोस्पायरलम याद रखेंगे और एजोटोबैक्टर और ऊपर में राइजोबियम। राइजोबियम के रिश्ते रूट्स के साथ हैं और ये दोनों फ्री लिविंग फॉर्म में सॉइल में प्रेजेंट होते हैं, किसी रूट के साथ इनके रिश्ते नहीं हैं। बैक्टीरिया के ये तीन बैक्टीरिया बड़े इंपॉर्टेंट, राइजोबियम जो कि सिम्बायोटिक फॉर्म में है, सिम्बायोटिक का यहां पे एग्जांपल पूछा जाएगा तो बोलेंगे राइजोबियम, और यहां पे पूछा जाएगा फ्री फॉर्म में पूछा जाएगा तो फ्री फॉर्म में एजोटोबैक्टर आ जाएगा और एजोस्पायरलम आ जाएगा। तो ये फ्री लिविंग की बात करें जो मिट्टी में रह रहे हैं और सिम्बायोटिक वाले तो रूट्स के साथ रह रहे हैं, तो दोनों ए वाले एजोटोबैक्टर और एजोस्पायरलम। नेक्स्ट आ जाएं फंजाई की बात। फंजाई के में देखा था हमने, फंजाई के जो रिश्ते हैं वो बड़े-बड़े प्लांट्स के रूट्स के साथ हैं, हमने उन्हें माइकोराइजा कहा था। अब बात आती है many members of the genus Glomus form mycorrhiza. अभी ग्लोमस क्या है? एक फंजाई का नाम है जो बड़े-बड़े रूट्स के साथ रिश्ते रखता है, फॉर्म माइकोराइजा। जो फंगल सिम्बायोंट होते हैं, जो फंगस होता है वो प्लांट को क्या देगा? एब्जॉर्ब करेगा फॉस्फोरस। प्लांट क्योंकि फॉस्फोरस को अगर एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है प्लांट्स का रूट, तो प्लांट को वो फॉस्फोरस दे देगा और प्लांट उसके बदले में पका पकाया खाना दे देगा। प्लांट की रिलेशनशिप इतनी अच्छी होती है कि दोनों में आराम से इंटरेक्शन चल रहा होता है, ठीक है। अब <clears throat> जैसे यहां पे जो रूट में जाकर लिपटा है, जैसे मान के चलो कि ये पाइनस के रूट्स हैं जिनमें ये पैथोजन रह रहे हैं, जिनमें ये फंगस रह रहा है। अब ये पैथोजन ऐसे जाकर लिपट गया तो प्लांट को फॉस्फोरस भी खींच खींच कर दे रहा है एनवायरमेंट से। अब दूसरा फायदा प्लांट्स को क्या मिला? Plants root borne pathogen, plant में कोई भी बैक्टीरिया वगैरह नहीं लगेगा। दूसरे, दूसरा चीज, दूसरा फायदा, पहला फायदा फॉस्फोरस प्लांट के लिए एब्जॉर्ब किया गया, दूसरा फायदा कोई भी प्लांट में पैथोजन जल्दी नहीं लगेगा, तीसरा सेलिनिटी, ज्यादा से ज्यादा नमक है तो उसको एब्जॉर्ब होने ही नहीं देगा, सुखाड़ जल्दी कंडीशन नहीं देखने को मिलेगा, ड्रॉट वगैरह नहीं आता है। मतलब ओवरऑल प्लांट का ग्रोथ और डेवलपमेंट हो रहा है। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग में इंपॉर्टेंट हो गया ना ग्लोमस, तो फंगस का एक स्पीसीज है ग्लोमस जो कि काफी इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनिक फार्मिंग में। Can you tell what advantage of the fungus derived from this association? Fungus के फायदे हैं, उनको खाना मिल गया है पका पकाया, और ये सारे फायदे हम किसके देख रहे हैं? प्लांट्स के, कि फॉस्फोरस एब्जॉर्ब किया सॉइल से फंगस ने, क्योंकि फंगस तो बेस्ट एब्जॉर्बर है ना, तो वो वहां से किया। सिम्बायोंट का मतलब होता है एक ऐसा रिलेशनशिप जिसमें तुम्हें भी फायदा है मुझे भी फायदा है, फ्रेंड्स विद बेनिफिट्स टाइप के। तो ये ओवरऑल हुआ है इनका। रूट बॉर्न पैथोजन से भी बचाया, सैलिनिटी ज्यादातर सॉल्ट का कंसंट्रेशन अगर है तो उससे बचाया जाएगा, और सूखा कंडीशन अगर आ गया तो उसमें भी ये चीजें बचाती हैं। आखिरी साइनोबैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये कैसे बचाते हैं?
ये ऑटोट्रॉफिक Microbes होते हैं, ये एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में बहुत ज्यादा होते हैं, जहाँ नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले ये तीन, तीनों के नाम याद रखेंगे। हमारी बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाली चैप्टर में सिर्फ एनाबेना और नॉस्टॉक है, तो हमें तीनों याद रखना है। ऑसिलेटोरिया भी। पैडी फील्ड्स, जो धान के खेत होते हैं, वहाँ सियानोबैक्टीरिया जो होते हैं वो बहुत ही अच्छे बायोफर्टिलाइजर्स के तौर पे काम करते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गी जो होता है वो सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर को ऐड करता है और फर्टिलिटी को बढ़ाने का काम करता है। आज हमारे देश में बहुत सारे बायोफर्टिलाइजर्स कमर्शियली हमारे मार्केट में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। किसान उनको हमेशा यूज कर रहे हैं ताकि सॉइल की न्यूट्रिएंट्स मेंटेन रहे और केमिकल फर्टिलाइजर्स पर डिपेंडेंसी खत्म हो। एक बार जल्दी से रिवाइज करवाऊं मैं, फिर क्वेश्चंस करेंगे। बैक्टीरिया में दो तरह के, सिम्बायोटिक और फ्री लिविंग। सिम्बायोटिक में राइजोबियम, फ्री लिविंग में एजोटोबैक्टर और एजोस्पाइरलम। फंगस में बात किया, जीनस ग्लोमस याद रखेंगे। फंगस ने तीन फायदे पहुंचाए प्लांट को और प्लांट ने खाना बनाकर उसके बदले में दिया। सियानोबैक्टीरिया के तीन एग्जाम्पल जो पैडी फील्ड्स में ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स बढ़ाने का काम करते हैं, जिससे धान के खेत की फर्टिलिटी काफी अच्छी बढ़ जाती है। और यहाँ पे एनाबेना, नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया यहाँ पे याद रखेंगे। ठीक है, डन। क्वेश्चन करें, क्वेश्चन करें, क्वेश्चन। Biofertilizers are, biofertilizers are, biofertilizers की बात करें तो आंसर आ गया, आंसर ए जाएगा, जो बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, फंगस वगैरह से, मतलब वैसे ऑर्गेनिज्म जो न्यूट्रिएंट की क्वालिटी जो सॉइल में प्रेजेंट है उसको इनहेंस कर रहे हैं, तो वो चीज हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है symbiotic, help them in their nutrition. Answer क्या जाएगा? आंसर जाएगा ए, ग्लोमस। अभी देखा था ना हमने फंगस, तो ये क्योंकि ये दोनों जो थे सिम्बायोटिक तो है नहीं, ये दोनों कैसे हैं, फ्री लिविंग हैं, तो ये तो हो नहीं सकता, और ये क्लेबसिएला सिलेबस में है नहीं। ठीक है, तो सिम्बायोटिक ही रिलेशनशिप है। सिम्बायोटिक का मतलब होता है ना, अगर दो स्पीसीज साथ में रह रहे हैं तो दोनों को बेनिफिट अगर पहुँचे तो ये होता है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। ये क्वेश्चन करें, आंसर आ चुका है क्या? आंसर ए आएगा। और देखते हैं जरा। Ministry of environment and forest ने गैप और ऐप निकाला था, गंगा एक्शन प्लान और Yamuna action plan. BT cotton की बात करें तो इंसेक्ट रेसिस्टेंट प्लांट है। राइजोबियम जो है वो नाइट्रोजन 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 फिक्सेशन करने वाले बैक्टीरिया हैं, और नॉस्टॉक जो है ये नाइट्रोजन फिक्सिंग सियानोबैक्टीरिया है, ब्लू ग्रीन एल्गी। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन करें, नेक्स्ट क्वेश्चन करें। Not an advantage of mycorrhiza. Mycorrhiza का क्या फायदा तुम्हें यहां पर नहीं दिखा? बस आंसर आ जाना चाहिए तुम्हारा ए। माइकोराइजा ने टोटल तीन फायदे पहुंचाए, उसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन का कोई फायदा नहीं है, वो अलग बैक्टीरिया करेंगे, वो फंगस का काम नहीं होता। रूट बॉर्न पैथोजन से बचाएगा, सैलिनिटी से बचाएगा, ड्राउट से बचाएगा, फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन से बचाएगा। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Farmers have reported 50% higher yield of rice by using biofertilizers. किसके इस्तेमाल से 50% हायर यील्ड बढ़ गई? तो आंसर याद रखेंगे यहां पे अजोला पिनेटा, एक टाइप का फर्न है, एक टाइप का टेरिडोफाइट है। अपने एनसीईआरटी में लाइन जैसे है ना वैसे लिख लेना, जो लाइन बोल रहा हूं वो लाइन एज it is लिख लेना। लाइन सुने, लाइन क्या लिखना है? लाइन बस इतना लिख लो ना कि अगर राइस में अगर हमने अजोडा, अजोला डाला तो उससे उसकी प्रोडक्टिविटी जो है ना वो बढ़ जाती है। तो ये भी बायो फर्टिलाइजर्स के तौर पे आता है। अजोला ना पहले बहुत पूछी जाती थी, 2011-12 तक बहुत पूछी जाती थी, अब बंद हो गया है कुछ सालों से अजोला के बारे में पूछना। तो चीजें कभी भी पूछी जा सकती हैं, कुछ ऐसा है नहीं। Azolla is used as biofertilizer as it has, as it has. जो अजोला की बात करते हैं तो इसके में आंसर जाएगा बी, क्योंकि अजोला में क्या है, बहुत सारे साइनोबैक्टीरिया मौजूद होते हैं। अजोला एक टाइप का फर्न है, इसमें बहुत सारे टाइप के साइनोबैक्टीरिया मौजूद रहेंगे। ऑर्गेनिक फार्मिंग में किस चीज का इस्तेमाल नहीं होगा? <clears throat> ऑर्गेनिक फार्मिंग में किस चीज का इस्तेमाल नहीं होगा? तो organic farming does not include, साफ लग रहा है तुम्हें, आंसर बी, बी आ रहा है सबका, केमिकल फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल नहीं होता है। माइकोराइजा किस चीज में हेल्पफुल है बताओ जल्दी से, माइकोराइजा किस चीज में हेल्पफुल है?
तो माइकोराइजा का सबसे बेहतरीन काम answer B, nutrients from soil. Soil से न्यूट्रिएंट्स लेगा, मतलब फास्फोरस लेगा और वो प्रोवाइड करेगा प्लांट्स को, ठीक है। तो getting nutrients from the soil. चलो भाई, तो इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है ये पूरी तरीके से भाई कंप्लीट हो गया। तो आज भी 12 नंबर तुम्हारे, सोलह, सोलह नंबर सुबह के थे, 12 नंबर अभी के, मतलब आज 15 अगस्त को तुम्हारे 28 नंबर कंप्लीट हो गए। कमेंट में भर देना जिसने भी पूरा सेशन कंप्लीट देखा, hashtag 12 marks completed, hashtag 12 marks completed. ये चैप्टर से 3 क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे, हैशटैग 12 मार्क्स कंप्लीटेड। चलो भाई, तो बस ये चीज तो हमारा कंप्लीट हो गया। कल हम लोग करेंगे दिन में 12:30 बजे ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। भाई वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे अगर तुम पहली बार आए हो तो subscribe कर देना। और, अ, बस तो यही है। अ, रात हो चुकी है, रात के 11:30 बज रहे हैं और तुम अभी भी अपने करियर के लिए इतना फोकस्ड हो भाई, गजब की बात है ना। बहुत कम बच्चों में होती है ऐसी पेशेंस, है ना। और देखो एक बात मैं हमेशा बताऊं तुम्हें, अगर तुम अपना टाइम दे रहे हो ना, अगर तुम अपना टाइम कहीं भी दे रहे हो तो अपना बेस्ट दो उसमें। जैसे कई बच्चों को मैंने देखता हूं कि यहां पे बात कर रहे होते हैं, कुछ कर रहे होते हैं, भाई तुम्हारे लिए टाइम बहुत ही प्रेशियस है। हाँ तुम इलेवेंथ में हो बातें करो चलेगा, ट्वेल्थ में हो बात करो चलेगा, तुम वो भी ड्रॉपर्स में हो, कई बच्चे कई सारे ड्रॉप लेते हैं, है ना, तो वो थोड़ा थोड़ा सीरियस हो जाओ ना कि ये मेरा लास्ट ड्रॉप होना चाहिए। फिर कितनी भाई, क्योंकि एमबीबीएस में भी तो टाइम लगेगा ना, एमबीबीएस में 5 से 5.5 साल वहां लगना है, फिर आगे अगर एमएस या एमडी या डीएम या एमडी जो भी करना है आगे, तो उसमें बहुत ज्यादा टाइम लगना है। 10 साल तो तुम्हारी पढ़ाई है, तो जितना जल्दी कॉलेज में पहुंच जाओगे उतना ज्यादा बेनिफिट है ना तुम्हारे लिए, आगे पूरा करियर तुम्हारे पास होगा। नहीं तो पूरा करियर पढ़ने में थोड़ी लगाओगे, 10 साल तो ऐसे ही कॉलेज में पढ़ना होगा, पांच साढ़े पांच साल जो जाओगे यूजी और फिर आगे जाओगे पीजी, फिर उसके बाद का जो भी जो सुपर स्पेशलिस्ट का कोर्स करोगे। तो थोड़ा सा बस संभल जाओ, ज्यादा कुछ बात है नहीं, जितने भी मजे करने कॉलेज में करो, सीनियर खुद ही सारे मजे करवाएगा जितना तुम शौक रखते हो, है ना। तो सारे के सारे चीजें होंगी पूरी, बस अपना बेस्ट दो और तुम दे भी रहे हो, है ना। इसका जो एमसीक्यू सेशन है वो हम लोग करेंगे सुबह में। सुबह में कितने बजे होगी भाई? सुबह में 9:30 बजे होगी। सुबह में कितने बजे? 9:30 बजे होगी। एक सेकंड, पीडीएफ में मैं यहां पर निकाल ही लूं।
सुबह में साढ़े नौ बजे नहीं, सुबह में नौ बजे। ऊपर लिंक दो, लिंक दिया हुआ होगा यार, है ना, ऊपर में जो लिंक है वो दिया हुआ होगा, ठीक है। इंक्लूड कमेंट्स, चलो ये हो जाएगी यहां पर पब्लिश। ये मिल जाएगा तुम्हें टेलीग्राम चैनल पे Beats For Biology पे, ठीक है भाई। तो मिलते हैं हम लोग सुबह में, सुबह में नौ बजे Unacademy की स्पेशल class में। वहां पे क्वेश्चंस करेंगे Microbes की, है ना, करीब चालीस, चालीस, तीस, चालीस क्वेश्चन करेंगे वहां पे, ठीक है। तो तुम्हारा चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा। बस अपना ख्याल रखो और बस अच्छे से रहो, बस स्ट्रेस वगैरह मत लो, जो होगा अच्छा होगा देख लेंगे, है ना, जो होगा अच्छा होगा, उसकी चिंता मत करो कि बारह सितंबर को क्या होगा। अगर आज हमारा बेस्ट हुआ ना तो बारह सितंबर भी बेस्ट होगा, ऐसे मानकर चलो कि आज कल ऐसे ही करते करते तुम ग्यारह सितंबर तक अपना बेस्ट देते चले जाओगे, तो जो बारह सितंबर को जो कुछ भी होगा ना वो बेस्ट होगा। उसका चिंता मत करो कि बारह को क्या होगा, देख लेंगे जो भी होगा, जो भी होगा अच्छा होगा। लेकिन हाँ, अभी तैयारी में कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जितने भी चैप्टर्स हमने कंप्लीट किए, तो अब जो स्टार्ट होने वाला है तुम्हारा टेस्ट सीरीज, उसमें यही सब चैप्टर्स आएंगे पहले जो चैप्टर्स मैंने कंप्लीट करा दिए हैं, ठीक है। तो जल्दी शेड्यूल भी रिलीज हो जाएगा टेस्ट सीरीज का, और ये आखिरी जो है अंतिम युद्ध है, इसी का टेस्ट सीरीज हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर वही कल सुबह साढ़े, कल सुबह नौ बजे, और फिर यूट्यूब पे मिलेंगे साढ़े बारह बजे। लिंक पे क्लिक कर लेना और इनरोल कर लेना ताकि सुबह में नोटिफिकेशन आ जाए। और ट्राई करो सुबह में उठने की, है ना, छह बजे सात बजे तक उठने का ट्राई करो। Okay, bye bye, thank you. अपना ख्याल रखना, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना, ठीक है, और स्ट्रेस बिल्कुल मत लेना, ठीक है।